जंग लड़ने के लिए उमंग होनी चाहिए, मेहनत के पसीने में दम होनी चाहिए। माना कि आप किए होंगे सालों भर की तैयारी, लेकिन टॉप ऑफ the best बनने के लिए हमारी एक और वीडियो देखनी चाहिए। तो फाइनली एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ मैं वापस आ गई हूँ और आज का ये वीडियो अब तक का सबसे ज़बरदस्त और सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar के सभी टॉपिक को कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ, आज के इस वीडियो को आप यूँ कह सकते हैं कि Urdu grammar का वन शॉट वीडियो है, या फिर देखिए लिखा हुआ भी है यहाँ पर टाइटल में complete Urdu grammar in one video, यानी कि sampurn urdu grammar को मात्र इस एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। जो आप लोग परेशान हो जाते थे, आप लोग को टुकड़े टुकड़े वीडियोज़ को देखना पड़ता था Urdu grammar को पढ़ने के लिए, आप लोग ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाते थे, कभी कभी आप लोग को मिलता भी नहीं था। तो सभी तरह के दिक्कत परेशानियों और झंझट को मैं दूर कर दी हूँ। मात्र आज का ये एक वीडियो देखिए, कंप्लीट देखिए और Urdu grammar के सभी टॉपिक को कंप्लीट कर लीजिए। अब आप लोग को कहीं दूसरे जगह भागने, दौड़ने, चिल्लाने या फिर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। इस एक वीडियो को देखिए, कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए, ताकि हर एक पॉइंट और हर एक टॉपिक समझ में आए और Urdu grammar को आप लोग कंप्लीट संपूर्ण रूप से समझ जाएँ, ठीक है ना। और ये जितना भी Urdu grammar के टॉपिक को मैं आप लोग को पढ़ाऊंगी, ये ख़ास तौर से स्पेशली टेंथ और ट्वेल्थ क्लास को ध्यान में रखते हुए मैं आप लोगों को तैयार की हूँ और सारा टॉपिक पढ़ाऊंगी। लेकिन अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट नहीं हैं, हो सकता है कि आप लोग एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, लाइक डी एल एड, बी एड या फिर सी टेट वगैरह, तो सभी तरह के एग्ज़ाम के लिए Urdu grammar इम्पॉर्टेंट होता है, यानी कि हर एग्ज़ाम में Urdu grammar पूछा जाता है। तो ये तो इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि जितना भी आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को Urdu grammar पढ़ाऊंगी, ये हर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। अगर आप टेंथ में हैं तो भी ये तो स्पेशली टेंथ और ट्वेल्थ के लिए ही तैयार की हूँ और स्पेशली टेंथ और ट्वेल्थ के लिए ही पढ़ा रही हूँ। लेकिन अगर आप लोग एंट्रेंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा आपके लिए। तो सभी को मैं ये कहना चाहती हूँ कि जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है उसके एक दिन पहले भी रात में भी ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा, या फिर जिस समय आप लोगों का एग्ज़ाम है उसके एक घंटा पहले भी ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि जितना भी Urdu grammar के टॉपिक को आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट कराऊंगी वो हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ। किस किस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को बताते चलूँगी और एक एक टॉपिक हम लोग क्लियर करते चलेंगे, समझते चलेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, स्टार्टिंग में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा करें। लाइक तो एक ही बार किया जाता है, तो बस लाइक एक बार करें और जितना दिल चाहे उतना बार आप लोग शेयर करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी रिश्तेदार है, चाहो तो आप शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और सभी लोगों का भला हो। ठीक है, अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे। देखिए मैं लिख दी हूँ Urdu qawaid के पाँच हिस्से। देखिए क्वेश्चन पूछा था एक बार कि Urdu qawaid के ट्वेल्थ में भी पूछा था और टेंथ में भी पूछा गया है, Urdu qawaid को कितने हिस्सों में बांटा गया है।
ऑप्शन में दिया था तीन, पाँच, सात, नौ, चार ऑप्शन होते हैं, तीन, पाँच, सात, नौ। स्टूडेंट पढ़े नहीं थे, तो इसी वजह से स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, Urdu qawaid यानी कि Urdu grammar जो है ना उसको पांच हिस्सों में बांटा गया है। कितने हिस्सों में बांटा गया है, कितने भागों में बांटा गया है? तो Urdu qawaid को, Urdu grammar को पांच भागों में बांटा गया है। अब यहाँ पर देखिए मैं लिख भी दी हूँ हर एक हिस्से का नाम। पहला है इल्म हिज्जा, दूसरा का नाम है इल्म सर्फ, तीसरा है इल्म नहव, चौथा है इल्म बयान और पांचवा है इल्म उरूज़। इल्म बयान को हम लोग इल्म बलागत भी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये Urdu qawaid के पांच हिस्से हैं। Urdu qawaid मतलब समझते हैं ना, qawaid कायदा का जमा है यानी कि प्लूरल है। कायदा मतलब एक कानून, एक कायदा, और qawaid मतलब ढेर सारे कानून, यानी कि उर्दू भाषा को पढ़ने लिखने और सीखने के लिए जो हमें ढेर सारे कायदे कानून पढ़ने पड़ते हैं, नियम और रेगुलेशन, नियम और कानून को पढ़ने पड़ते हैं, उसी को तो इकट्ठे में कहा जाता है Urdu qawaid, यानी कि उर्दू भाषा को लिखने पढ़ने के लिए ढेर सारे कायदे और कानून, ठीक है। तो उसी को क्या कहते हैं, Urdu qawaid। Urdu qawaid के पांच हिस्से, पहला है इल्म हिज्जा, दूसरा है इल्म सर्फ, तीसरा है इल्म नहव, चौथा है इल्म बयान और पांचवा है इल्म उरूज़। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए एक और क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों के एग्जाम में, मैं बोर्ड एग्जाम की बात कर रही हूँ। बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि हुरूफ तहजी की तादाद कितनी है। ऑप्शन तो मुझे खैर उतने अच्छे तरीके से याद नहीं है, लेकिन मान लेते हैं ऑप्शन ए में दिया होगा पंद्रह, बी में दिया होगा सैंतीस, सी में दिया होगा बावन और डी में दिया होगा sixty five. So what is the right answer of this question, क्या होगा सही जवाब? स्टूडेंट तो ये क्वेश्चन देखकर सबसे पहले शॉक्ड हो गए थे, कंफ्यूज हो गए थे, क्योंकि वो पहली बार इस तरह के लफ्ज़ को पढ़े थे, हुरूफ़ तहजी। आखिर हुरूफ़ तहजी है क्या, पहली बार वो एग्ज़ाम हॉल में पढ़े थे। तो आप लोग इस तरह शॉक्ड ना हो जाए और कंफ्यूज ना हो जाए, इसी वजह से मैं पहले ही बता दे रही हूँ, हुरूफ़ तहजी का मतलब होता है अल्फ़ाबेट, उर्दू अल्फ़ाबेट। इंग्लिश में आप लोग अल्फ़ाबेट पढ़े होंगे ना, A B C D, A से लेकर जेड तक के सभी लेटर को जब सजा कर लिख दिया जाता है तो ए से लेकर जेड तक के सभी लेटर को हम एक साथ क्या कहते हैं, इंग्लिश में अल्फ़ाबेट कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह हिंदी में क्या होता है, वर्णमाला होता है। क ख ग घ, क से लेकर ज्ञ तक के सभी अक्षर को एक साथ हम लोग क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह उर्दू लैंग्वेज में भी होता है। उर्दू में जितने भी लेटर यानी कि हर्फ हैं, अलिफ बे, अलिफ से लेकर बड़ी ए तक, तो अलिफ से लेकर बड़ी ए तक जितने भी हर्फ हैं ना, उनको एक साथ इकट्ठे में कहा जाता है हुरूफ़ तहज्जी। तो हुरूफ़ तहज्जी बोलिए या फिर उर्दू अल्फ़ाबेट बोलिए, बात एक ही है। तो हुरूफ़ तहज्जी यानी कि उर्दू अल्फ़ाबेट में टोटल हुरूफ़ यानी कि लेटर्स की संख्या कितनी है, तो 52 है। तो वही क्वेश्चन पूछा गया था कि हुरूफ़ तहज्जी की तादाद कितनी है, यानी कि हुरूफ़ तहज्जी यानी कि उर्दू अल्फ़ाबेट में टोटल कितने लेटर्स है, कितने हुरूफ़ हैं, तो 52, बावन याद रखिएगा। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को बावन दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अगला टॉपिक समझना है आप लोगों को, फाइल किसे कहते हैं। बहुत ही सिंपल है, आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे subject plus verb plus object, पढ़े होंगे ना। ये सेंटेंस बनाने का एक नियम आप यूँ कह सकते हैं, रूल है। सबसे पहले सब्जेक्ट को रखते हैं, उसके बाद से वर्ब, उसके बाद से ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट मतलब क्या? काम करने वाले इंसान को, जो व्यक्ति काम करता है, काम करने वाले को हम क्या कहते हैं? सब्जेक्ट कहते हैं। अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ तो पढ़ाने का काम कौन कर रहा है? मैं कर रही हूँ, यानी कि मैं हो जाऊँगी सब्जेक्ट, ठीक है ना। तो सब्जेक्ट को ही उर्दू में क्या कहा जाता है? फाइल कहा जाता है। फाइल मतलब काम करने वाला इंसान, जो काम करे उसको क्या कहेंगे? फाइल कहेंगे। मैं अभी आप लोग को पढ़ा रही हूँ तो उर्दू में क्या कहेंगे? मैं क्या कहलाऊंगी? फाइल कहलाऊंगी। बिल्कुल उसी तरह सलीमा टीवी देख रही है, इस जुमले में बताइए फाइल कौन है? टीवी देखने का काम कौन कर रही है? सलीमा कर रही है ना, तो सलीमा हो जाएगी फाइल। और इसी तरीके से आप लोगों को एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई भी एक सेंटेंस उठाकर दे देगा कि महमूद मैदान में खेल रहा है, तो बताइए इस जुमले में फ़ाइल कौन है? ऑप्शन ए में दे देगा महमूद, बी में दे देगा खेलना, सी में दे देगा मैदान और डी में दे देगा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए महमूद मैदान में खेल रहा है, इस जुमले में फ़ाइल कौन है? खेलने का काम कौन कर रहा है? काम कौन कर रहा है? महमूद कर रहा है, तो महमूद क्या कहलाएगा? फाइल कहलाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, फेल किसे कहते हैं? ये हो गया फाइल, और ये देख लीजिए इस तरह से फेल लिखा जाता है। फेल को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब, यानी कि क्रिया। काम को ही हम लोग क्या कहते हैं? फेल कहते हैं। जो काम किया जाता है, क्रिया, काम को ही क्या कहा जाता है? फेल उर्दू में। जैसे कि मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो मैं कौन सा काम कर रही हूँ? पढ़ाने का काम कर रही हूँ ना, तो ये पढ़ाना क्या कहलाएगा उर्दू में? फेल कहलाएगा, ठीक है। सलीमा टीवी देख रही है, सलीमा तो हो जाएगी फाइल क्योंकि वो देखने का काम कर रही है, वो काम कर रही है, तो सलीमा हो जाएगी फाइल। और टीवी देखना, देखने का काम कर रही है ना, तो देखना क्या हो जाएगा? फेल हो जाएगा। काम को ही क्या कहते हैं हम लोग? फेल कहते हैं। मैं पढ़ा रही हूँ तो मैं तो हो जाऊंगी फाइल क्योंकि मैं काम कर रही हूँ, लेकिन कौन सा काम कर रही हूँ? तो पढ़ाने का काम कर रही हूँ, तो पढ़ाना हो जाएगा फेल। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला टॉपिक है मफऊल। मफऊल किसे कहते हैं? मफऊल को इंग्लिश में कहा जाता है ऑब्जेक्ट, यानी कि जिस पर काम का असर पड़े। जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं लेती हूँ कि महमूद आम खा रहा है, तो बताइए महमूद तो हो जाएगा फाइल जो कि काम कर रहा है, और कौन सा काम कर रहा है? तो खाने का काम कर रहा है, तो खाना हो जाएगा फेल। लेकिन क्या खा रहा है? खाने का असर किस चीज़ पर पड़ रहा है? आम पर पड़ रहा है, आम खा रहा है, तो आम हो जाएगा मफऊल। जैसे कि मान लीजिए आपको कोई थप्पड़ मार दिया, तो जिसने आपको थप्पड़ मारा वो क्या कहलाएगा? वो फाइल कहलाएगा, क्योंकि उसने मारने का काम किया है, ठीक है, तो वो हो जाएगा फाइल। और कौन सा काम किया है? थप्पड़ मारा है ना, तो थप्पड़ मारना क्या हो जाएगा? फेल हो जाएगा, यानी कि काम हो जाएगा, थप्पड़ मारने का काम किया है। और थप्पड़ मारने का असर किस पर पड़ा है? आप पर पड़ा है ना, क्योंकि उसने आपको थप्पड़ मारा है, आप पर असर पड़ा है, तो आप क्या कहलाएंगे? मफूल, यानी कि ऑब्जेक्ट कहलाएंगे। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, सलीमा टीवी देख रही है, वही वाला एग्जाम्पल लेते हैं। तो सलीमा तो हो जाएगी फाइल और देखना हो जाएगा क्या? फेल हो जाएगा। लेकिन देखने का असर किस चीज़ पर पड़ रहा है? टीवी पर पड़ रहा है, यानी कि टीवी को देख रही है, तो टीवी हो जाएगा मफूल, ठीक है। I hope आप लोगों को फाइल, फेल और मफूल समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी मैं लिख दी हूँ, महमूद क्रिकेट खेल रहा है। आप बताइए इस सेंटेंस में, इस जुमले में कौन सा लफ्ज़ फ़ाइल है, कौन सा लफ्ज़ फ़ेल है और कौन सा लफ्ज़ मफ़ऊल है। आप लोग वीडियो को स्टॉप कीजिए और कमेंट में लिख कर बताइए कि इस सेंटेंस में कौन सा फ़ाइल, फ़ेल और मफ़ऊल है। लिख कर बता दिए। अब वीडियो को फिर से स्टार्ट कीजिए और मैं यहाँ पर बता रही हूँ आंसर, मिलाइए कि आप लोग सही बताए कि नहीं। देखिए, महमूद क्रिकेट खेल रहा है, इस सेंटेंस में काम कर रहा है महमूद, तो महमूद हो जाएगा फ़ाइल, ठीक है। कौन सा काम कर रहा है? खेल रहा है, खेलना हो जाएगा क्या? फेल। और खेलने का असर किस पर पड़ रहा है? तो क्रिकेट पर पड़ रहा पड़ रहा है, तो क्रिकेट हो जाएगा मफूल। I hope आप लोग इसी तरह से आंसर बताए होंगे। अगर इस तरह से बताए हैं तो बिल्कुल सही बताए हैं। आगे बढ़ते हैं, यानी कि चीज़ें आप लोग को समझ में आ रही है। अगर समझ में आ रही है, हर एक एक टॉपिक आप लोग को समझ में आ रहा है, तो ये भी आप लोग कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें हर एक टॉपिक समझ में आ रहा है, तभी तो हमें भी पता चलेगा कि हाँ आप लोग को समझ में आ रहा है, एक तरह से संतुष्टि मिलेगी। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, ज़माना किसे कहते हैं। अगला टॉपिक क्या है? ज़माना। ज़माना जिसको इंग्लिश में कहा जाता है टेंस। कौन नहीं जानता है टेंस? बच्चा बच्चा जानता है और समझता है कि आखिर टेंस किसे कहते हैं। ज़माना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? टेंस, और हिंदी में कहते हैं काल। ज़माना यानी कि वक्त, समय को ही क्या कहा जाता है? ज़माना कहा जाता है। जिस तरह आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे काल के तीन प्रकार, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। और जिस तरह आप लोग इंग्लिश में भी पढ़े होंगे टेंस के तीन प्रकार, तीन type, past tense, present tense और future tense. In the same way Urdu में भी ज़माना के तीन टाइप होते हैं, यानी कि तीन किस्में होती हैं। एक वैसा समय जो कि बीत चुका है, और एक वैसा समय जो अभी चल रहा है, और एक वैसा समय जो आने वाला है। यानी कि ज़माना के तीन टाइप होते हैं। पहला है ज़माना माजी, दूसरा है ज़माना हाल और तीसरा है ज़माना मुस्तकबिल। ज़माना माजी को ही इंग्लिश में कहते हैं पास्ट टेंस, यानी कि भूतकाल। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? भूतकाल, और इंग्लिश में पास्ट टेंस और उर्दू में ज़माना माजी। बस लैंग्वेज चेंज है, बात तो एक ही है। आगे बढ़ते हैं, ज़माना हाल जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रेजेंट टेंस और हिंदी में कहा जाता है वर्तमान काल। उसी तरह तीसरा जो टाइप है ज़माना मुस्तकबिल, इसको इंग्लिश में कहते हैं फ्यूचर टेंस और हिंदी में क्या कहा जाता है? भविष्य काल कहा जाता है। और ये तीनों चीज़ क्या है, तीनों मतलब ज़माना माजी, ज़माना हाल, ज़माना मुस्तकबिल क्या है, ये तो खैर आप लोग जानते ही होंगे। ज़माना मतलब समय समझिए कि, यानी कि वैसा ज़माना, वैसा वक्त, वैसा समय जो बीत चुका हो, उस ज़माना को हम लोग क्या कहते हैं? ज़माना माजी, यानी कि पास्ट टेंस। और वैसा ज़माना, वैसा वक्त जो अभी चल रहा है, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ ना, यानी कि ये वक्त, ये समय अभी चल रहा है, तो अभी के वक्त को जो समय चल रहा हो वर्तमान में, उसको क्या कहते हैं? ज़माना हाल, यानी कि प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट में मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, अभी ये समय चल रहा है, तो ये प्रेजेंट टेंस यानी कि ज़माना हाल हो गया। और जो समय अभी आने वाला है, अभी मैं आप लोग को पढ़ाऊँगी आने वाले समय में क्या पढ़ाऊँगी क्या नहीं पढ़ाऊँगी, ये ये खुद मैं भी नहीं जानती। तो आने वाले समय को जो है हम क्या कहते हैं? ज़माना मुस्तकबिल कहते हैं, यानी कि फ्यूचर टेंस। तो जिस तरह यहाँ पर ज़माना की तीन किस्में हैं, ज़माना माजी, ज़माना हाल और ज़माना मुस्तकबिल, इसी हिसाब से फ़ेल की भी तीन किस्में होती है।
फ़ेल यानी कि काम की भी तीन किस्में। क्यों? क्योंकि हम काम जो करेंगे वो इन्हीं तीन समय में ना करेंगे। एक वैसा काम जो हम पास्ट यानी कि गुजरे हुए ज़माने में कर चुके रहेंगे, और एक वैसा काम जो अभी हम लोग हाल में कर रहे होंगे यानी कि प्रेजेंट टाइम में कर रहे होंगे, और एक वैसा काम जो हम लोग मुस्तकबिल यानी कि आने वाले समय में करेंगे। तो ज़माना के हिसाब से ही फ़ेल की भी तीन किस्में होती हैं, फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तकबिल। फ़ेल माजी उस तरह के फ़ेल, उस तरह के काम, उस तरह की क्रिया को कहते हैं जो गुजरे हुए ज़माने में यानी कि पास्ट टाइम में हो चुका हो, बीते हुए वक्त में जो हम लोग काम कर चुके रहते हैं उस काम को, उस क्रिया को, उस फ़ेल को क्या कहते हैं? फ़ेल माजी। फ़ेल मतलब काम, क्रिया ही समझिए आप लोग। उसी तरीके से फ़ेल हाल है। फ़ेल हाल किसको कहते हैं? वैसा फ़ेल, वैसी क्रिया, वैसा काम जो अभी हाल में हो रहा हो, वर्तमान में, प्रेजेंट में होने वाले काम को क्या कहते हैं? फ़ेल हाल कहते हैं। और वैसा काम जो आने वाले समय में यानी कि मुस्तकबिल में, फ्यूचर में किया जाएगा, तो उस तरह के काम, उस तरह की क्रिया, उस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे? फ़ेल मुस्तकबिल कहेंगे। मैं आप लोगों को कल पढ़ाऊंगी। तो बताइए ये जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस में कौन सा फ़ेल है? तो फ़ेल मुस्तकबिल हो जाएगा, क्योंकि पढ़ाऊंगी, अभी पढ़ाई नहीं हुई यानी कि काम होगा, तो फ़ेल हाल। और क्वेश्चन भी यहाँ पर इसी तरीके से पूछा जाता है। ज़माना से कोई भी एक सेंटेंस यानी कि जुमला उठा लेगा और बोलेगा ज़माना बताइए। जैसे कि महमूद पटना जाएगा, ज़माना बताइए। ऑप्शन ए में दे देगा ज़माना हाल, बी में दे देगा ज़माना मुस्तकबिल, सी में दे देगा ज़माना माजी और डी में दे देगा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए महमूद पटना जाएगा ये कौन से ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? पटना जाएगा यानी कि गया नहीं है, यानी कि आने वाले समय की बात की जा रही है। आने वाले समय, आने वाले ज़माने को क्या कहते हैं? ज़माना मुस्तकबिल। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को ज़माना मुस्तकबिल दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। इसी तरीके से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। उसी तरीके से फेल से भी पूछा जाएगा। कोई भी एक सेंटेंस उठा लेगा, जैसे कि सलीमा सलीमा चोरी कर रही थी, इस जुमले में कौन सा फेल है? ऑप्शन ए में देगा फेल माजी, बी में दे देगा फेल हाल, सी में देगा फेल मुस्तकबिल और डी में देगा इनमें से कोई नहीं या फिर इनमें से सभी। तो क्या होगा? सलीमा चोरी कर रही थी, इसमें फेल कौन सा है? यानी कि काम जो है, क्रिया वो हो चुकी है, बीते हुए समय में हो चुकी, चोरी का काम हो चुका है, वो चोरी कर रही थी यानी कि चोरी करने का काम जो है वो हो चुका है, यानी कि ये फेल माजी है। सलीमा चोरी कर रही थी, इसमें जो फेल है वो क्या है? फेल माजी है। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को फेल माजी दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। तो I hope आप लोग को यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक को समझते हैं। फेल माजी जो है ना, फेल माजी इसकी छः किस्में होती हैं, छः टाइप। पहला है माजी मुतलक, दूसरा है माजी करीब, तीसरा है माजी बईद, चौथा है माजी इस्तिमरारी, जिसको माजी हम लोग नातमाम भी कहते हैं, माजी नातमाम दूसरा भी नाम दिया गया है। माजी इस्तिमरारी बोलिए या फिर माजी नातमाम बोलिए, बात एक ही है। पांचवा है माजी शकिया या फिर इसको माजी एहतमाली भी कहा जाता है। और छठा है माजी तमन्नाई, जिसको माजी शर्तिया भी कहते हैं। तो ये फ़ेल माजी की छः किस्में हो गई और ये हर एक टॉपिक से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए समझ लेते हैं माजी मुतलक किसे कहते हैं। वैसा फ़ेल, फ़ेल माजी की ये छः किस्में हैं, तो फ़ेल माजी मुतलक आप कहिए तो ठीक रहेगा। फ़ेल माजी मुतलक किसे कहते हैं?
वैसा फ़ेल, वैसा काम जिसको करने का यानी कि ख़त्म होने का समय पता ना हो, पता ही ना चले कि वो काम जो है गुजरे हुए वक्त में यानी कि पास्ट टाइम में हुआ तो है लेकिन कब हुआ है ये नहीं पता है, कब ख़त्म हुआ है वो काम नहीं पता हो, तो उस तरह के फ़ेल, उस तरह के काम को क्या कहते हैं? माजी मुतलक कहते हैं। जैसे कि महमूद आया, अभी आया कि बहुत पहले आ चुका है नहीं पता है, सिर्फ बोला जा रहा है महमूद आया। उसने कहा, सलीमा गई, अभी गई कि बहुत पहले चली गई, कब गई नहीं पता है। तो जिस काम का ख़त्म होना ही पता ना चले कि वो काम जो है गुजरे हुए वक्त में कब ख़त्म हुआ है, तो उस तरह के काम, उस तरह के फ़ेल को क्या कहते हैं हम लोग? माजी मुतलक कहेंगे, फ़ेल माजी मुतलक कहेंगे। ठीक है, महमूद आया, ये एक एग्जाम्पल मैं लिख दी हूँ किसका? माजी मुतलक का। अब आगे समझते हैं माजी करीब किसे कहते हैं। करीब लगा है ना, इसी से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं, यानी कि वैसा काम जिसको ख़त्म हुए ज़्यादा देर ना हुआ हो, उस तरह के काम को कहते हैं क्या? माजी करीब, यानी कि करीब ही में वो काम ख़त्म हुआ हो, ज़्यादा देर नहीं हुआ हो। जैसे कि महमूद आया है, महमूद आया है, इससे पता क्या चल रहा है कि महमूद अभी अभी आया है, मतलब आने का काम अभी ख़त्म हुआ है, महमूद आया है। पता क्या चल रहा है कि ये जो काम है वो ख़त्म अभी अभी हुआ है। तो इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे? माजी करीब। और इसको पहचानने का भी ट्रिक बहुत आसान होता है। देखिए माजी करीब के जो सेंटेंसेस होते हैं ना, उसके लास्ट में है लगा रहता है। देखिए महमूद आया इसी तरह रहेगा, बस लास्ट में है लगा दीजिए। पहले महमूद आया था तो हमें पता नहीं चल रहा था कि अभी आया कि कब आया था, नहीं पता चल रहा था, तो उसको हम लोग बोल दिए माजी मुतलक। लेकिन अब लास्ट में अगर हम है लगा दिए महमूद आया है, इससे साफ साफ पता चल रहा है कि महमूद अभी अभी आया है, यानी कि अभी ये आने का काम अभी ख़त्म हुआ है। तो इसको क्या कहेंगे? माजी करीब। तो वही मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि माजी करीब को पहचानने का यही ट्रिक होता है कि माजी करीब के सेंटेंस यानी कि जुमले के लास्ट में है या फिर ये वाला है या फिर हूँ लगा रहता है। ठीक है, मैं देखी हूँ, मैं देखी हूँ, मैं सुनी हूँ। ठीक है, मैं, उसने कहा है, वे लोग गए हैं, यानी कि ये वाला लास्ट में है रहेगा, वे लोग गए हैं, तो लास्ट में है या फिर ये वाला है या फिर हूँ लगा रहेगा, तो समझिएगा वो कौन सा फ़ेल है, तो फ़ेल माजी करीब है। ठीक है, उसी तरह अगला टॉपिक है माजी बईद। तो माजी बईद, देखिए बईद से ही पता चल रहा है, इस लफ्ज़ से ही पता चल रहा है, अंदाज़ा मिल रहा है कि बईद यानी कि बहुत देर, यानी कि जिस काम को ख़त्म हुए बहुत देर हो चुका हो, उस तरह के काम, उस तरह की फ़ेल को क्या कहते हैं? फ़ेल माजी बईद कहते हैं। ठीक है, जैसे कि महमूद आया था, आया था यानी कि आने का काम बहुत पहले हो चुका है। वे लोग गए थे यानी कि बहुत पहले ये जाने का काम ख़त्म हो चुका है। तो इस तरह के सेंटेंसेस जिसके लास्ट में था, थे, थी लगाओ। देखें महमूद आया इसी तरह रहेगा, बस लास्ट में था लगा दीजिए, महमूद आया था, तो इससे पता क्या चल रहा है कि बहुत पहले यानी कि आने का काम बहुत पहले हो चुका है।
तो उसको क्या कहेंगे? माजी बईद कहेंगे। तो ये है ट्रिक माजी बईद को पहचानने का कि माजी बईद के जो सेंटेंसेस होते हैं, जुमले, उसके लास्ट में था, थे या फिर थी लगा होता है। वह गई थी, सलीमा गई थी, यानी कि जाने का काम बहुत पहले हो चुका है, बहुत देर हो चुका है। उसी तरह अगला है माजी इस्तिमरारी। माजी इस्तिमरारी को माजी नातमाम भी कहते हैं, यानी कि वैसा काम जो पास्ट टाइम में लगातार हो रहा हो, यानी कि वैसा काम जो पास्ट टाइम में लगातार हो रहा होता है, उस तरह के काम को कहते हैं हम लोग माजी इस्तिमरारी। जैसे कि महमूद आता था, महमूद आता था, इससे पता क्या चल रहा है कि महमूद पास्ट टाइम में, बीते वक्त में हर रोज़ आया करता था। महमूद आता था, इससे पता क्या चल रहा है, यानी कि ये काम जो है ना पास्ट टाइम में लगातार हो रही थी। तो महमूद आता था, ये क्या हो जाएगा, महमूद यहाँ पर रहेगा महमूद आता था, तो ये क्या होगा, माजी इस्तिमरारी कहलाएगा। ये कौन सा फेल है, माजी इस्तिमरारी है, ठीक है। तो माजी इस्तिमरारी को पहचानने का ट्रिक है कि इसके लास्ट में ताथा रहेगा, ठीक है, या फिर तीथी रहेगा, जैसे कि वह जाती थी। इसे पता क्या चल रहा है कि जाने का काम पास्ट टाइम में हर रोज़ हुआ करता था, ठीक है, हर रोज़ हो रहा था जाने का, वह जाती थी, यानी कि ये काम लगातार पास्ट टाइम में हो रहा था, ठीक है। तो ता था, ती थी या फिर ते थे, वे लोग हमें मारते थे, तो यानी कि पता क्या चल रहा है कि पास्ट टाइम में मारने का जो काम था वो लगातार हो रहा था, वो लोग मारते थे। तो जिस सेंटेंस, जिस फेल से हमें जाहिर हो कि वो फेल यानी कि वो काम पास्ट टाइम में लगातार हो रहा था, तो उस तरह के फेल को क्या कहेंगे, फेल माजी इस्तिमरारी कहेंगे। पहचाने का ट्रिक क्या है, लास्ट में ता था, ती थी या फिर ते थे होता है। अगला जो है माजी शकिया, उस तरह के फेल, उस तरह के काम को कहते हैं जिसमें शक पाया जाए, जैसे कि महमूद आया होगा, इसमें शक पाया जा रहा है ना, आया होगा, पता नहीं आया है कि नहीं आया है, आया होगा यानी कि शक पाया जा रहा है। तो महमूद आया, बस लास्ट में होगा लगा दीजिए, तो ये क्या कहलाएगा, माजी शकिया कहलाएगा। तो माजी शकिया का पहचानने का यही ट्रिक है कि लास्ट में होगा लगा रहेगा, नहीं तो होगी लगा रहेगा। वह आई होगी, वह गई होगी, ठीक है, या फिर होंगे, होंगे, ठीक है, वे लोग सुने होंगे, ठीक है। तो लास्ट में होगा, होगी या फिर होंगे रहेंगे, तो समझिएगा कि वो सेंटेंस जो है ना फेल माजी शकिया से रिलेटेड है, यानी कि उस सेंटेंस में जो फेल है वो फेल माजी शकिया है, क्योंकि उस, इस तरह के सेंटेंस में शक पाया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट है माजी तमन्नाई, यानी कि उस तरह का फेल जिसमें तमन्ना हो, यानी कि ख्वाहिश हो कि काश महमूद आता, काश महमूद आता। तो अब इसको क्या कहेंगे, काश महमूद काश महमूद आता। इसमें तमन्ना पाया जा रहा है ना, इस तरह के फेल, इस तरह की क्रिया में क्या पाया जा रहा है, तमन्ना पाया जा रहा है कि काश महमूद आता। तो इस तरह के फेल को क्या कहते हैं हम लोग, माजी तमन्नाई कहते हैं, याद रखिएगा। और पहचानने का ट्रिक क्या है कि इस तरह के फेल के लास्ट में क्या रहता है, आता या फिर आती या फिर आते, ठीक है, आता, आती या फिर आते। काश वे लोग आते, काश तुम स्टेशन और दो घंटा पहले पहुंच गए रहते तो ट्रेन नहीं छूटी होती। इस तरह काश तुम यहाँ पाँच मिनट पहले आए होते, तो यहाँ पर तमन्ना पाया जा रहा है ना, ख्वाहिश की जा रही है, शर्त भी दिया जा रहा है कि काश तुम एक घंटा पहले आए रहते, तो इस वजह से इसका नाम माजी शर्तिया भी रखा गया है। माजी शर्तिया बोलिए फिर माजी तमन्नाई बोलिए, बात एक ही है। जिस फेल से तमन्ना जाहिर हो, ख्वाहिश जाहिर हो, शर्त पाया जाए जिस फेल में, उस तरह के फेल को क्या कहते हैं, उस तरह की क्रिया को फेल माजी तमन्नाई। और इसके पहचानने का ट्रिक क्या होता है, लास्ट में आता, आती या फिर आते हो, जैसे कि काश वो आता, मतलब ता, आता मत लगाइए, ता तेती आप यूँ कह सकते हैं, ता तेती सिर्फ, ठीक है, ता ते ती लगा हो, उसको क्या कहते हैं, माजी तमन्नाई। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। थोड़ा यहाँ पर एक्स्ट्रा समय लग गया इस वजह से क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि स्टूडेंट को बहुत कम समझ में आता है, और स्टूडेंट जब देखते हैं कि थोड़ा ये कॉम्प्लिकेटेड है तो वो छोड़ देते हैं, समझते भी नहीं है, पढ़ते भी नहीं है, और इस वजह से वो हमेशा कंफ्यूजन में रहते हैं, उनका ये टॉपिक कभी क्लियर ही नहीं होता है। और जब फाइनल एग्जाम में इस तरह के टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी तरह छोड़कर चले आते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं समय देकर आप लोगों को समझाई हूँ, डीपली विस्तार से मैं आप लोगों को समझाई हूँ, और I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। इसको समझ लीजिए एकदम ध्यान से, ताकि आप लोगों के एग्जाम में इस सभी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ कर ना आए, बिल्कुल सही सही बना कर आए, ठीक है ना। भले ही थोड़ा समय लग जाए लेकिन टॉपिक कंप्लीट समझ में आना चाहिए। आप लोगों को इस टॉपिक से क्वेश्चन छोड़कर नहीं आना है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आना है, ठीक है। चलिए अब मैं बोर्ड को मिटाती हूँ, अगले टॉपिक को लिखती हूँ, क्योंकि सारा टॉपिक भी तो कंप्लीट करना है, समय को भी ध्यान में रखना है। तो चलिए ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को समझते हैं। देख सकते हैं मैं बोर्ड पर लंबा चौड़ा लिख दी हूँ। जो अगला टॉपिक है वो है इस्म, और सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक, सबसे महत्वपूर्ण आप यूँ कह सकते हैं कि इस्म से कम से कम छः सात क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये याद रखिएगा, सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये। और अगर बात करें अभी फेल की, जो मैं अभी आप लोग को पढ़ाई, फेल से चार पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ज़माना से कम से कम एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इस्म से पूछा जाता है, तो इम्पॉर्टेंट हो जाता है ये। समझिए कि इस्म किसे कहते हैं। इस्म को इंग्लिश में कहा जाता है नाउन और हिंदी में कहा जाता है संज्ञा। आप लोग पढ़े होंगे, बचपन से याद किए होंगे, noun is the name of person, place और थिंग। संज्ञा किसी भी व्यक्ति, स्थान, या फिर किसी भी चीज़ के नाम को कहते हैं। आप लोग याद किए होंगे ना, तो बस वही चीज़ उर्दू में ला दीजिए, यानी कि नाउन को ही, संज्ञा को ही उर्दू में क्या कहते हैं? इस्म। इस्म का मतलब नाम, किसी भी शख्स, किसी भी जगह या फिर किसी भी जानवर या फिर किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं हम लोग? इस्म कहते हैं। इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उनका कुछ ना कुछ नाम तो होगा ना, तो नाम को ही समझिए क्या कहते हैं इस्म। इस्म का मतलब नाम। मेरा कुछ ना कुछ नाम होगा तो मेरा नाम क्या कहलाएगा? इस्म कहलाएगा। ये मार्कर है, मार्कर इसका क्या नाम है? मार्कर। तो मार्कर क्या है? ये एक इस्म है, ठीक है ना। तो इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उनका कुछ ना कुछ नाम होगा और नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं? इस्म कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इस्म की तीन किस्में होती है, याद रखिएगा। बनावट के लिहाज से इस्म की तीन किस्में। पहला है इसमें मसदर, देखिए मैं लिख भी दी हूँ। पहला है इसमें मसदर, ठीक है। दूसरा क्या है? दूसरा है इसमें जामिद। पहला है इसमें मसदर, दूसरा है इसमें जामिद और तीसरा है इसमें मुश्तक। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसमें की कितनी किस्में हैं, यानी कितने टाइप हैं, तो तीन टाइप है। अब चलिए एक एक करके समझ लेते हैं, क्योंकि इन तीनों टाइप से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहला टॉपिक क्या है? इसमें मसदर। इसमें मसदर किसे कहते हैं? देखिए, वैसा इस्म, वैसा नाम या फिर वैसा लफ्ज़ जो किसी दूसरे लफ्ज़ से ना बना हो, किसी दूसरे इस्म से ना बना हो, लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जाए, उससे ढेर सारे लफ्ज़ बन जाए, तो उस तरह के इस्म को क्या कहते हैं? इस्म मसदर कहते हैं। एग्जाम्पल लेकर देखिए, जैसे कि लिखना, ये एक इस्म है, ये एक नाम है ना, लिखना ये एक लफ्ज़ है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना है, अपने आप में ये एक लफ्ज़ है। लिखना क्या है? अपने आप में एक इस्म है, अपने आप में एक लफ्ज़ है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना है, ठीक है। लेकिन लिखना जो है ना, ये लफ्ज़, इससे ढेर सारे लफ्ज़ बन सकते हैं, यानी कि ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन सकते हैं। जैसे कि लिखना से लिखने वाला, लिखने वाली, लिखता है, लिखेगी, लिखती रहेगी। तो लिखना से ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं। तो ये जो लिखना लफ्ज़ है ना, ये जो इस्म है ना, इसको क्या कहेंगे? इस्म मसदर कहेंगे। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस्म मसदर किसे कहते हैं। वैसा नाम जो किसी, वैसा इस्म जो किसी दूसरे इस्म से ना बना हो, किसी दूसरे लफ्ज़ से ना बना हो, लेकिन उससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जाए। लिखना ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, ये अपने आप में एक लफ्ज़ है, लेकिन इससे ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं। लिखना से लिखने वाली, लिखने वाला, लिखता है, लिखेगी, लिख रही है, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा? इसमें मसदर कहलाएगा। उसी तरह और भी ढेर सारे एग्जाम्पल लिख दी हूँ मैं। पढ़ना भी क्या है? इसमें मसदर है। पढ़ना अपने आप में एक लफ्ज़ है जो कि दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना है, लेकिन पढ़ना से ढेर सारे लफ्ज़ बन जाएंगे, ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जाएंगे। जैसे कि पढ़ने वाला, पढ़ने वाली, पढ़ती है, पढ़ेगी, पढ़ रही है, पढ़ रही थी, ठीक है, वगैरह वगैरह, ढेर सारे इस्म और फ़ेल बन जा रहे हैं। तो पढ़ना क्या कहलाएगा? इसमें मसदर कहलाएगा। मिलाना, गिरना, हंसना, खेलना, दौड़ना, कूदना, ठीक है, ये सब जितने भी जिस लफ्ज़ के लास्ट में ना रहेगा ना, देखिए इसमें मसदर को पहचानने का ये ट्रिक है कि उस लफ्ज़ के लास्ट में ना रहेगा। जैसे कि लिखना, पढ़ना, मिलना, गिरना, हंसना, खेलना, कूदना, दौड़ना, भागना, लास्ट में क्या आ रहा है? ना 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 ना। तो जिस लफ्ज़ के लास्ट में ना आता है उसको क्या कहेंगे? इसमें मसदर कहेंगे। लेकिन ध्यान रहे, एक लफ्ज़ है नाना, नाना के लास्ट में भी क्या है? ना है, लेकिन क्या नाना ये जो लफ्ज़ है, इस्म है, ये इसमें मसदर कहलाएगा? नहीं, क्योंकि नाना से आप आगे क्या बना सकते हैं? लिखना से तो लिखने वाला लिखने वाली, पढ़ना से पढ़ने वाला पढ़ने वाली, हंसना से हंसने वाला हंसने वाली, हंस रही है बना दे रहे थे, लेकिन नाना से आप लोग क्या बनाएंगे? नाना से आगे कुछ भी नहीं बन पा रहा है। भले ही नाना के लास्ट में ना है, लेकिन नाना इसमें मसदर नहीं है, याद रखिएगा। तो कुछ कुछ ऐसे लफ्ज़ मिलेंगे जिसके लास्ट में ना रहेगा लेकिन वो इसमें मसदर नहीं कहलाएगा, ठीक है। I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। इसमें जामिद किसे कहते हैं? वैसा इस्म, वैसा नाम जो ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा इस्म और फ़ेल बने, ना ही उससे दूसरा लफ्ज़ बने, उस तरह के इस्म को क्या कहते हैं? इसमें जामिद कहते हैं। जैसे कि चट्टान, ये अपने आप में एक लफ्ज़ है, ये ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना है और ना ही इससे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सकता है। चट्टान अपने आप में एक लफ्ज़ है, चट्टान से आप आगे क्या बनाएंगे? कुछ नहीं बनेगा, चट्टान कुछ नहीं बन सकता है। तो चट्टान ये अपने आप में लफ्ज़ है, तो इसको क्या कहेंगे? इसमें जामिद कहेंगे। उसी तरह ईंट, दरख्त, चटाई वगैरह वगैरह ढेर सारे नाम हैं जो अपने आप में एक लफ्ज़ होते हैं और उसे कोई दूसरा लफ्ज़, दूसरा इस्म और फ़ेल नहीं बनाया जा सकता है, उसको क्या कहेंगे? इसमें जामिद कहेंगे, याद रखिएगा। तीसरा जो टाइप है वो है इसमें मुश्तक। इसमें मुश्तक किसे कहते हैं? वैसा इस्म, वैसा लफ्ज़ जो इसमें मसदर से तो बना हो लेकिन अब उससे आगे और इस्म और फ़ेल नहीं बनाया जा सके, उस तरह के इस्म को कहते हैं इसमें मुश्तक। जैसे कि लिखने वाला, लिखने वाला लिखना से बना है, यानी कि इसमें मसदर, मसदर जो है लिखना, लिखना से ही लिखने वाला बना है ना, लिखना से लिखने वाला बन गया है। अब लिखने वाला से आगे आप कुछ नहीं बना सकते हैं। सोचेंगे कि लिखने वाला से आगे बना दे तो अब आगे क्या बन सकता है? कुछ नहीं बन सकता है। तो वही बात मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ कि मुश्तक, इसमें मुश्तक उसे कहते हैं जो लफ्ज़ इसमें मसदर से तो बना हो। देखिए लिखने वाला लिखना से तो बना है, यानी कि मसदर से तो बना है, लेकिन अब लिखने वाला से आगे अब आप कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं बना सकते हैं। तो इसी वजह से लिखने वाला को क्या कहेंगे? इसमें मुश्तक कहेंगे। उसी तरह पढ़ने वाला, पढ़ना से पढ़ने वाला बना है, ठीक है, लेकिन पढ़ने वाला से आगे अब कुछ आगे बना सकते हैं? नहीं बन सकता है कोई दूसरा लफ्ज़। तो पढ़ने वाला क्या कहलाएगा? मुश्तक कहलाएगा। लिखना से लिखने वाली हो जाएगा, अब लिखने वाली से आप आगे दूसरा लफ्ज़ बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। तो लिखने वाली भी क्या होगा? इसमें मुश्तक कहलाएगा। लिखना से मान लीजिए लिखावट बन गया है, लिखना से लिखावट बन गया, अब लिखावट के आगे कुछ और नहीं बन सकता है ना, तो लिखावट क्या कहलाएगा? इसमें मुश्तक कहलाएगा। ये ध्यान रखिएगा, ये तीनों टॉपिक, ये जो तीनों टाइप है ना, इसमें थोड़ा थोड़ा सा का अंतर होता है, लेकिन स्टूडेंट जो है ना यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग को कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आगे भी एग्जाम्पल लिख दी हूँ, मिलाने वाला, गिरने वाला, ठीक है, ये सब क्या है? इसमें मुश्तक है जो कि मसदर से बना हुआ है। यहाँ तक समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं।
एक और टॉपिक है हासिल मसदर, ये भी आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। हासिल मसदर किसे कहते हैं? देखिए, वैसा लफ्ज़, वैसा इस्म जो मसदर तो ना हो लेकिन मानी और असर मसदर का ही खींचे, उसको कहते हैं हम लोग हासिल मसदर। समझ में नहीं आया होगा, एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। एग्जाम्पल में है मिलावट। इस मिलावट लफ्ज़ को पढ़कर सुनकर आप लोगों को क्या लग रहा है कि मिलावट ये जो लफ्ज़ है ना, ये मिलाना से बना है। असर किस चीज़ का खींच रहा है? मिलाना। और मिलाना क्या है? मिलाना एक लफ्ज़ है जो कि इसमें मसदर है, मिलाना इसमें मसदर है। खिल लिखना, पढ़ना, मिलाना, गिरना, हंसना, खेलना, कूदना, बैठना, सब क्या है? इसमें मसदर है। लेकिन यहाँ पर जो लफ्ज़ है मिलावट, इस लफ्ज़ को पढ़कर ऐसा लग रहा है कि मिलावट ये जो लफ्ज़ है ना, ये मिलाना से बना है। असर किस चीज़ का खींच रहा है? तो मसदर का खींच रहा है। ये जो लफ्ज़ है, ये जो इस्म है, ये असर किस चीज़ का खींच रहा है? तो मसदर का खींच रहा है। ऐसा लग रहा है कि मिलाना से ही मिलावट बना है, लेकिन ये जो मिलावट लफ्ज़ है ना, ये एक मसदर नहीं है, तो इसको क्या कहेंगे? ये एक हासिल मसदर है, यानी कि इसको आप लोग हासिल मसदर कहेंगे, क्योंकि ये मसदर नहीं है लेकिन मसदर का असर और मानी खींच रहा है। ऐसा लग रहा है कि मसदर से ही, मिलाना से ही बना है मिलावट, तो इसको क्या कहेंगे? हासिल मसदर कहेंगे। उसी तरह गिरावट, गिरावट पढ़कर लग रहा है ना कि गिराना से बना होगा, गिराना एक मसदर है, यानी कि मसदर का मानी और असर खींच रहा है। ऐसा लग रहा है कि गिरावट जो है गिराना, गिरना या फिर गिराना से ही बना होगा, तो गिरावट ये क्या कहलाएगा? हासिल मसदर कहलाएगा। हासिल मसदर मसदर नहीं होता है, लेकिन मानी और असर मसदर का ही खींचता है, ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। आहट, आहट इसको पढ़कर लग रहा है कि आहट जो है आना से बना हुआ है, तो आना भी क्या है? मसदर है, इसमें मसदर है। आना, जाना, खाना, पीना, सब कुछ क्या है? मसदर कहलाएगा। लेकिन ये जो आहट है ये मसदर का मानी और असर खींच रहा है, ऐसा लग रहा है कि आना से ही आहट बना हुआ है, तो ये लफ्ज़ क्या कहलाएगा? हासिल मसदर कहलाएगा। उसी तरह चलन, दौड़, चाह वगैरह वगैरह बहुत सारे लफ्ज़ मिलेंगे जो कि वो खुद मसदर नहीं होते हैं लेकिन मानी और असर मसदर का ही खींचते हैं, उसे क्या कहते हैं? हासिल मसदर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट, यहाँ पर इसमें मसदर, इसमें जामिद और इसमें मुश्तक समझ में आ गया, हासिल मसदर भी आप लोग को समझ में आ गया। अब यहाँ से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन, कोई भी इसमें से कोई भी एक टॉपिक दे देगा, जैसे कि इसमें मुश्तक कौन है, मुंदरजा ज़ैल में से इसमें मुश्तक कौन है, और नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, उसमें बताना होगा कि इसमें मुश्तक कौन है। और जैसा कि मैं आप लोग को बता ही दी हूँ, पढ़ा ही दी हूँ, समझ ही गए आप लोग, आसानी से बता सकते हैं। उसी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है कि मुंदरजा ज़ैल में से हासिल मसदर कौन है, और चार ऑप्शन दिया रहेगा, देखिए हासिल मसदर कौन है।
धीरे से टिक कर दीजिए, कितना आसान है। अब I hope आप लोग हर एक क्वेश्चन, ये जितने भी टॉपिक मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, धीरे धीरे क्लियर हो रहा होगा और हर एक टॉपिक समझ में आ रहा होगा और एक तरह से कॉन्फिडेंस भी जनरेट हो रहा होगा, कॉन्फिडेंस भी बूस्ट हो रहा होगा कि अब हम बना सकते हैं। किसी भी तरह का क्वेश्चन इस टॉपिक से आ जाए, एकदम बना कर रख देंगे, फाड़ कर रख देंगे। तो यही कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। जब तक मैं हूँ उर्दू में आप लोगों को एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक को समझते हैं। अगला जो टॉपिक है इसमें जामिद, इसको समझते हैं। इसमें मसदर, इसमें जामिद, इसमें मुश्तक तो समझ में आ गया। अब इसमें ये जो इसमें जामिद है ना, इसको उठा लीजिए, क्योंकि इसमें जामिद उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जो किसी, जो ना तो किसी दूसरे लफ्ज़ से बना होता है और ना ही उससे कोई दूसरा लफ्ज़ बने, ठीक है ना। तो बस यही जो इसमें जामिद है ना, इसको दो भागों में बांटा गया है, यानी कि इसमें जामिद के दो टाइप, दो किस्में होते हैं, दो प्रकार होते हैं। कौन कौन सा? पहला है इसमें नकरा और दूसरा है इसमें मारफा। इसमें नकरा और इसमें मारफा को समझना बहुत ज़्यादा आसान है। इस्म का मतलब मैं आप लोगों को समझाई हूँ ना, नाम याद रखिएगा। इस्म का मतलब क्या? नाम। जब भी, भी मैं इस्म बोलूँगी समझिएगा नाम, ठीक है। तो इस्म नकरा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है कॉमन नाउन और हिंदी में कहा जाता है जातिवाचक संज्ञा, और इस्म मारफा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रॉपर नाउन और हिंदी में कहते हैं इसको हम व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है ना। तो इसमें नकरा समझिए किसे कहते हैं। इसमें मतलब क्या? नाम, यानी कि वैसा नाम जो कॉमन हो, जिससे पूरी जाति का बोध हो, कॉमन एक साधारण नाम को हम लोग कहते हैं इसमें नकरा। और इस्म मारफा उस तरह के नाम को कहते हैं, उस तरह के इस्म को कहते हैं जो एक प्रॉपर नाम हो, यानी कि एक ख़ास नाम हो। ख़ास नाम को कहा जाता है क्या? इसमें मारफा, स्पेशल नाम को इसमें मारफा कहा जाता है। अब हम लोग एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। इसमें नकरा यानी कि कॉमन नाम जिससे पूरी जाति का बोध हो, जैसे कि नदी। सिर्फ मैं नदी बोलूँगी तो नदी में सभी तरह की नदी आ जाएंगी, नदी की पूरी जाति आ जाएगी, यानी कि नदी एक कॉमन नाम है जिसमें सभी तरह की नदी आ सकती हैं। तो नदी, ये जो लफ्ज़ है, ये जो इस्म है, इसको क्या कहेंगे? इस्म नकरा कहेंगे। लेकिन नदी में भी एक स्पेशल नदी का नाम मैं ले ली, जैसे कि गंगा नदी, तो गंगा नदी एक स्पेशल ख़ास नाम हो गया। तो ख़ास नाम यानी कि स्पेशल नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं? इस्म मारफा। तो गंगा नदी हो जाएगा इस्म मारफा। मैं बोली यूट्यूब चैनल, तो यूट्यूब चैनल में सभी तरह के यूट्यूब चैनल आ जाएंगे, यूट्यूब चैनल की पूरी जाति आ जाएगी, तो यूट्यूब चैनल हो जाएगा इस्म नकरा, जो कि एक कॉमन नाम है, साधारण नाम है यूट्यूब चैनल, जिसमें सभी तरह के यूट्यूब चैनल आ जाएंगे। लेकिन यूट्यूब चैनल में भी मैं एक स्पेशल नाम ले ली, Gyapan academy यूट्यूब चैनल, जिस पर मैं अभी पढ़ा रही हूँ। तो Gyapan academy यूट्यूब चैनल ये एक ख़ास नाम हो गया, ये एक स्पेशल नाम हो गया, तो इसको क्या कहेंगे? इसमें मारफा कहेंगे, प्रॉपर नाउन कहेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें नकरा की भी पांच किस्में हैं।
ये इसलिए सारा इस्म, देखिए इसमें ये जो टॉपिक है ना काफ़ी लंबा होता है और इसी वजह से इस टॉपिक से ज़्यादातर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा इसी से पूछे जाते हैं। और इसी वजह से जितना भी इसमें है ना मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में कंप्लीट ही करा दूंगी ताकि एक परसेंट भी डाउट ना रहे। इस्म नकरा की पांच किस्में, पहला है इसमें मुकब्बर, दूसरा है इसमें मुसग़्ग़र, तीसरा है इसमें आला और चौथा है इसमें सौत, पांचवा है इसमें ज़र्फ़। ये पांच किस्में, पांच टाइप है इसमें नकरा यानी कि कॉमन नाउन के, ठीक है ना। अब एक एक करके इसको समझ लेते हैं, क्योंकि ये पांचों टॉपिक, ये पांचों टाइप दिख रहा है ना, ये पांचों टाइप से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मंदरजा ज़ैल में से इसमें मुसग़्ग़र कौन है, मंदरजा ज़ैल में से इसमें मुकब्बर कौन है, या फिर मंदरजा ज़ैल में से इसमें ज़र्फ़ कौन है, या फिर कोई भी एक लफ्ज़ उठा कर दे देगा, बताइए शाम, शाम ये कौन, इसमें कौन सा इसम है, शाम कौन सा इसम है। ऑप्शन ए में दिया रहेगा इसमें मुकब्बर, बी में दिया रहेगा इसमें मुसग़्ग़र, सी में दिया रहेगा इसमें ज़र्फ़, डी में दिया रहेगा इसमें आला। हथौड़ी कौन सा इसमें है, ऑप्शन ए में दिया रहेगा इसमें आला, बी में दिया रहेगा इसमें मुसग़्ग़र। तो इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछने का तरीका यही रहता है। तो समझिए यहाँ पर इसमें मुकब्बर किसे कहते हैं। इसम का मतलब क्या, नाम, यानी कि वैसा नाम जिससे बड़ा होना जाहिर हो, बड़ापन जाहिर हो, उस नाम को कहते हैं इसमें मुकब्बर। मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ और मुसग़्ग़र का मानी होता है छोटा किया हुआ। ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। जैसे कि देखिए कटोरा, कटोरी के जगह कटोरा मैं कहूँ तो जाहिर हो रहा है ना कि कटोरी से कटोरा बड़ा होगा, यानी कि इस नाम को सुनकर आप लोगों को बड़ापन जाहिर हो रहा है कि हाँ कटोरा बड़ा है, कटोरी से बड़ापन जाहिर हो रहा है। तो इसी वजह से इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे, इसमें मुकब्बर कहेंगे। उसी तरह बाल्टा, बाल्टी के जगह मैं बाल्टा बोल दूँ तो बाल्टा जाहिर हो रहा है ना कि बाल्टा जो है ना बाल्टी से बड़ा होगा, बड़ापन जाहिर हो रहा है, तो बाल्टा क्या कहलाएगा, इसमें मुकब्बर कहलाएगा। मुकब्बर का मतलब क्या, बड़ा किया हुआ। बस ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है। तो जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो उसे क्या कहेंगे, इसमें मुकब्बर। घंटी के जगह घंटा मैं बोलूँ, घंटा यानी कि घंटी से बड़ा होता है घंटा, बड़ापन जाहिर हो रहा है तो घंटा हो जाएगा क्या, इसमें मुकब्बर। उसी तरह बागीचा की जगह मैं बाग बोलूँ तो जाहिर होगा कि हाँ बागीचा से बाग बड़ा है। संदूक की जगह, संदूकचा की जगह मैं संदूक बोलूँ तो संदूक से भी जाहिर हो रहा है कि संदूकचा से संदूक बड़ा है, यानी कि बड़ापन जाहिर हो रहा है, तो क्या कहेंगे, इसमें मुकब्बर कहेंगे। बस इसी का अपोजिट यानी कि उल्टा कर दीजिए, इसमें मुसग़्ग़र उसको कहते हैं जिससे छोटापन जाहिर हो। मुसग़्ग़र का मानी क्या होता है, छोटा किया हुआ, यानी कि जिस नाम से छोटापन जाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग इसमें मुसग़्ग़र। जैसे कि कटोरा की जगह कटोरी बोला जाएगा तो जाहिर होगा कि कटोरा से कटोरी छोटी है, छोटा है, तो कटोरी क्या कहलाएगा, इसमें मुसग़्ग़र कहलाएगा। उसी तरह बाल्टा की जगह बाल्टी बोला जाए तो जाहिर हो रहा है ना कि बाल्टा से छोटा है बाल्टी, तो बाल्टी छोटापन जाहिर हो रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, इसमें मुसग़्ग़र कहेंगे। घंटा की जगह घंटी बोला जाए तो जाहिर हो रहा है कि घंटा से घंटी छोटी है, छोटापन जाहिर हो रहा है, तो घंटी को क्या कहेंगे इसमें? मुसग्गर। बाग की जगह बागीचा बोला जाए, संदूक की जगह संदूकचा बोला जाए, तो जाहिर हो रहा है क्या? छोटापन जाहिर हो रहा है। क्या कहेंगे इस तरह के लफ्ज़ को? मुसग्गर कहेंगे। तो I hope आप लोगों को इसमें मुकब्बर और मुसग्गर में कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, इसमें आला किसे कहते हैं? औज़ार और हथियार के नाम को इसमें आला कहा जाता है, याद रखिएगा, बहुत ही ये आसान है। कोई भी औज़ार या फिर हथियार का नाम हो उसको क्या कहेंगे? इसमें आला। जैसे कि तलवार, तलवार क्या है? एक हथियार है, तो इसको क्या कहेंगे? हथियार का नाम है तो इसमें आला कहलाएगा। हथौड़ी औज़ार का नाम है, क्या कहलाएगा? इसमें आला कहलाएगा। लाठी, थर्मामीटर, ठीक है, खुरपी, भाला, तीर धनुष, जो भी हो जिससे औजार या फिर हथियार का नाम जाहिर होता है उसको क्या कहना है आप लोगों को? इसमें आला। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है इसमें सौत। इसमें सौत किसे कहते हैं? उस तरह का इस्म जो किसी आवाज़ को जाहिर करे, मतलब आवाज़ के नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं? इसमें सौत कहते हैं। जैसे कि म्याऊं म्याऊं, छम छम, कू कू, भो भो, ठक ठक, ढम ढम, तो ये आवाज़ का नाम है ना। जिस इसम से आवाज़ का नाम जाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग इसमें सौत। तो ये सारा क्या है? म्याऊं म्याऊं, छम छम, कू कू, इसमें सौत कहलाएगा। उसी तरह है इसमें ज़र्फ़। इसमें ज़र्फ़ उस तरह के इसम को कहते हैं जिससे जगह और वक्त का पता चले, यानी कि वक्त या फिर जगह के नाम को ही क्या कहा जाता है? इसमें ज़र्फ़ कहा जाता है। मस्जिद, मस्जिद एक जगह का नाम है। मदरसा, ये भी जाहिर हो रहा है ना, जगह का नाम जाहिर हो रहा है, तो क्या कहेंगे? इसमें ज़र्फ़ कहेंगे। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, इससे तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें ज़र्फ़ से, याद रखिएगा। वक्त और जगह के नाम को इसमें ज़र्फ़ कहा जाता है। मस्जिद, मदरसा, स्कूल, ये सभी जगह का नाम है, क्या कहेंगे? इसमें ज़र्फ़ कहेंगे। उसी तरह सुबह, शाम, दोपहर, रात, ये वक्त का नाम है, वक्त का नाम जाहिर हो रहा है, वक्त जाहिर हो रहा है, तो क्या कहेंगे? इसमें ज़र्फ़ कहेंगे, वगैरह वगैरह। बहुत सारे आप लोगों को लफ्ज़ मिलेंगे जो कि जिससे वक्त और जगह का नाम जाहिर होता है, इसमें ज़र्फ़ कह देना है आप लोगों को। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं। इसमें नकरा की तो पांच किस्में आप लोग देख लिए, पांच टाइप समझ गए। अब इसमें मारफा ये जो है ना प्रॉपर नाउन, इसकी सात किस्में होती है। क्वेश्चन पूछा गया था ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम में कि इसमें मारफा की कितनी किस्में हैं। ऑप्शन ए में दिया था तीन, बी में दिया था नौ, सी में दिया था सात और डी में दिया था दो। तो what is the right answer? सही आंसर क्या होगा? सात। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को सात दिखाई दे धीरे से टिक कर देना है अगर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो। इसमें मारफा यानी कि प्रॉपर नाउन की सात टाइप होते हैं, यानी कि सात किस्में होती हैं। पहला है इसमें अलम, दूसरा है इसमें ज़मीर, तीसरा है इसमें इशारा, चौथा है इसमें मौसूल, पांचवा है इसमें मुज़ाफ़, छठा है इसमें माहूद और सातवां है इसमें मुनादा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि अब इन सातों को एक एक करके पढ़ना होगा, तो जी नहीं, जहाँ से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना वही टॉपिक में पढ़ाऊंगी। इसमें मौसूल, इसमें मुज़ाफ़, इसमें माहूद और इन इसमें मुनादा, ये चार टॉपिक जो है ना इससे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक को, इन चारों टॉपिक को आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ये तीन पढ़ लीजिए काम चल जाएगा। इन्हीं तीन से पूछा जाता है। इसमें अलम किसे कहते हैं?
किसी शख्स के ख़ास नाम को इसमें अलम कहते हैं। अब आप लोग कहेंगे कि मैम आप तो अभी बताइए कि किसी भी चीज़ का ख़ास नाम क्या कहलाएगा, इसमें मारफा कहलाएगा, तो फिर इसमें अलम उसी चीज़ को कह रहे हैं, तो फिर अंतर ही क्या है? इसमें मारफा का भी मतलब किसी चीज़ का ख़ास नाम और इसमें अलम का भी मतलब ख़ास नाम, मतलब अंतर क्या है? तो समझिए यहाँ पर थोड़ा सा का माइनर सा अंतर है। किसी भी चीज़ का ख़ास नाम, अब वो ख़ास नाम किसी इंसान का भी हो सकता है, किसी जगह का भी नाम हो सकता है, किसी जानवर का भी नाम हो सकता है और किसी भी चीज़ का ख़ास नाम हो सकता है, उसको क्या कहेंगे? इसमें मारफा कहेंगे। लेकिन केवल इंसान, शख्स के ख़ास नाम को कहते हैं हम लोग इसमें अलम। I hope आप लोग को अब समझ में आ गया होगा। केवल इंसान के ख़ास नाम को, केवल शख्स व्यक्ति के ख़ास नाम को क्या कहेंगे? इसमें अलम कहेंगे। तो सर सैयद, गालिब, इब्न कासिम वगैरह एग्जाम्पल में मैं लिख दी हूँ, ये सभी क्या कहलाएंगे? इसमें अलम कहलाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है इसमें ज़मीर। इसमें ज़मीर को इंग्लिश में कहा जाता है प्रोनाउन और हिंदी में कहा जाता है सर्वनाम। आप लोग पढ़े होंगे, जो नाउन के बदले में इस्तेमाल हो उसे कहते हैं हम लोग प्रोनाउन। ठीक है, यानी कि समझिए यहाँ पर इसमें ज़मीर किसे कहते हैं। बार बार नाम के तकरार से बचने के लिए ही हम लोग इसमें ज़मीर का यूज़ करते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पर लेकर समझाऊँ, जैसे कि महमूद आया, महमूद खाना खाया, महमूद थोड़ा सा खेला, महमूद थोड़ा सा बातें किया, महमूद उसके बाद से थोड़ा आराम किया और महमूद चला गया। तो बार बार ये जो महमूद नाम मैं ले रही हूँ, अच्छा नहीं ना लग रहा है ना, तो इसी चीज़ से बचने के लिए हम लोग प्रोनाउन यानी कि इसमें ज़मीर का यूज़ किया जाता है। अगर महमूद नाम हटाकर मैं इस तरह बोलूँ कि महमूद आया, खाना खाया, थोड़ा वो आराम किया और फिर वह हमसे बातें किया और फिर वह चला गया, तो महमूद नाम की जगह मैं कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ? वह यूज़ कर रही हूँ। महमूद के जगह वह यूज़ कर रही हूँ। तो ये जो वह लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ ना, यही लफ्ज़ को, वह को ही क्या कहेंगे? इसमें ज़मीर कहेंगे। यानी कि जो नाम के बदले में, जो इस्म के बदले में लफ्ज़ यूज़ होता है, इस्तेमाल किया जाता है, उसी लफ्ज़ को कहा जाता है इसमें ज़मीर। मेरा कोई ना कोई नाम होगा, लेकिन मैं अपना नाम लेने के बजाय मैं अपने आप को क्या कह रही हूँ? मैं कह रही हूँ। ठीक है, तो मैं हो जाऊंगी, मैं, ये जो लफ्ज़ है क्या कहलाएगा? इसमें ज़मीर कहलाएगा। आप लोगों का कुछ ना कुछ नाम होगा, मैं नहीं जानती, लेकिन आप लोगों के नाम लेने के बजाय मैं कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ? आप लोग। तो आप लोग ये जो लफ्ज़ है ना, ये क्या कहलाएगा? इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन कहलाएगा। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो इसम यानी कि नाम के बदले में लफ्ज़ यूज़ होता है उसे कहते हैं हम लोग इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन, और हिंदी में सर्वनाम, संज्ञा के बदले में जो नाम यूज़ हो। तो यहाँ पर एग्जाम्पल में लिख दिया गया है वह, तुम, आप, मैं वगैरह वगैरह, बहुत सारे लफ्ज़ हैं जो कि नाम के बदले में यूज़ होते हैं। वह, तुम, आप, आप लोग, तुम लोग, मैं, हम लोग, वह, वह लोग। ठीक है, अगला है इसमें इशारा। ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, नाम से ही क्लियर है। इशारा मतलब जिस नाम से इशारा करना ज़ाहिर हो, और इशारा दो तरह से किया जा सकता है, एक दूर के लिए, एक नज़दीक के लिए। बस इसका एग्जाम्पल दो ही हो सकता है, वह और यह। हम या तो ये कहेंगे कि वो जो कलम दिख रहा है ना, मतलब वह, वह बोलेंगे, वह मतलब दूर का इशारा करेंगे, नहीं तो नज़दीक का इशारा करेंगे। वो जो कलम दिख रहा है ना, वो मुझे ला कर दो, या फिर ये तुम्हें चप्पल दिख रहा है ना, बाहर करो, तो या तो वह कहेंगे नहीं तो यह कहेंगे। दो तरीके से इशारा किया जा सकता है, एक दूर के लिए एक नज़दीक के लिए। तो बस इसका एग्जाम्पल दो ही हो सकता है, वह और यह। इसमें इशारा उसी को कहते हैं, ठीक है, जिस लफ्ज़ से इशारा करना ज़ाहिर हो। तो यहाँ तक हम लोग समझ लिए और बाकी ये चारों टॉपिक तो समझना है ही नहीं क्योंकि आप लोग के एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे ही नहीं जाते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप लोग एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये आप लोगों के लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वैसे भी मैं आप लोग को ये हर एक टॉपिक पढ़ाई भी हूँ। अगला जो टॉपिक है वो पढ़ना है आप लोग को इसमें अलम के किस्मों के बारे में। इसमें अलम तो आप लोग समझ गए कि हाँ, शख्स का नाम क्या कहलाता है, इसमें अलम कहलाता है, यानी कि केवल इंसान व्यक्ति के नाम को क्या कहते हैं हम लोग, इसमें अलम कहते हैं। अब इसमें अलम की भी छः किस्में हैं, यानी कि छः टाइप है। पहला है इसमी, दूसरा है ख़िताब, तीसरा है लक़ब, चौथा है तखल्लुस, पाँचवा है कुनियत और छठा है उर्फ़। इसमें अलम का जो पहला टाइप है इसमें ये बहुत ज़्यादा आसान है। वैसा नाम जो हम इंसानों ने मिलकर दिया हो उसे क्या कहते हैं इसमें, जैसे कि लोटा, कपड़ा, मकान, टोपी वगैरह, ये सब क्या है, इसमी कहलाएंगे। जो इंसान खुद क्रिएट कर दिया हो नाम, उस तरह के नाम को, उस तरह के इसम को इसमी कहा जाता है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इससे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। बाकी ये जो है ना खिताब, लक़ब, तखल्लुस, कुनियत, उर्फ, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। लेकिन इसको भी नहीं भूलना है, ये नहीं कि इससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है तो इसको भूल ही जाए, ऐसा भी नहीं करना है, याद रखना है बस इसी तरह, भले ही क्वेश्चन ना पूछा जाता हो। खिताब से पूछा जाता है, समझिए खिताब किसे कहते हैं। आप कोई अच्छा काम किए, आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से आपको एक स्पेशल नाम दे दिया गया, एक ख़ास नाम, उसी नाम को क्या कहा जाता है, खिताब कहा जाता है। जैसे कि राय बहादुर, ठीक है, खान बहादुर, राय बहादुर, खान बहादुर हो गया, शमसुल उलमा हो गया, पद्मश्री वगैरह हो गया, ये सभी नाम जो है ना क्या कहलाएंगे, खिताब कहलाएंगे, ठीक है, जो कि सरकार की तरफ से दिए जाते हैं। अगला टॉपिक है लक़ब। लक़ब किसे कहते हैं? बस खिताब जो आप लोग समझे ना, यानी कि वैसा नाम जो सरकार की तरफ से दिया जाए, और लक़ब वैसा ख़ास नाम जो कि आवाम की तरफ से दिया जाए, यानी कि आप कोई अच्छा काम किए, आपकी खूबी और कमाली के बदले आवाम की तरफ से जो ख़ास नाम दिया जाता है उस ख़ास नाम को कहते हैं लक़ब। याद रखिएगा, थोड़ा इन दोनों में थोड़ा सा का डिफरेंस है। खिताब उस ख़ास नाम को कहते हैं जो कि आपकी खूबी और कमाली के बदले सरकार की तरफ से दिया जाए, और लक़ब उस ख़ास नाम को कहते हैं जो आपकी खूबी और कमाली के बदले आवाम यानी कि जनता की तरफ से दिया जाए, लोगों की तरफ से दिया जाए, उस नाम को लक़ब कहा जाता है। बुलबुल हिंद, मलिका तरन्नुम, बाबाए उर्दू, ये सब क्या है, एग्जाम्पल है लक़ब के, ठीक है। अगला टॉपिक है तखल्लुस। तखल्लुस ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। तखल्लुस किसे कहते हैं? वह ख़ास नाम जो शायर हज़रात शेर व शायरी लिखने के दौरान आखिरी शेर में अपने नाम को इस्तेमाल करते हैं, अपने खा, उस ख़ास नाम को इस्तेमाल करते हैं, उसी ख़ास नाम को क्या कहा जाता है? तखल्लुस कहा जाता है। जैसे कि मिर्ज़ा गालिब जो है ना, मिर्ज़ा गालिब बहुत बड़े शायर, यहाँ पर शेर और शायरी की बात हो और मिर्ज़ा गालिब का नाम ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इसी वजह से मैं सबसे पहले गालिब का नाम लिखी हूँ, ठीक है। तो मिर्ज़ा गालिब जो थे वो शेर व शायरी लिखने के दौरान लास्ट में तखल्लुस यूज़ करते थे गालिब, यानी कि अपना एक ख़ास नाम यूज़ करते थे गालिब। देखिए तखल्लुस जब यूज़ किया जाता है ना, शायर हज़रात जब तखल्लुस यूज़ करते हैं यानी कि अपना एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं, उससे पता चलता है कि शेर व शायरी किसके द्वारा लिखी गई है। अब गालिब की शायरी आप लोग पढ़ेंगे तो उनका तखल्लुस गालिब देखने को मिलेगा, लास्ट लाइन में आप लोग को गालिब देखने को मिलेगा, जिससे पता चलेगा कि हाँ ये जो शेर व शायरी लिखी गई है मिर्ज़ा गालिब द्वारा लिखी गई है। तो इसी वजह से शायर हज़रात अपना तखल्लुस यूज़ करते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि तखल्लुस किसे कहते हैं। शेर व शायरी लिखने के दौरान लास्ट लाइन में, लास्ट शेर में जो एक ख़ास नाम शायर यूज़ करता है उसी ख़ास नाम को तखल्लुस कहा जाता है। मिर्ज़ा गालिब गालिब नाम यूज़ करते थे। पहले स्टार्टिंग में वो असद तखल्लुस रखते थे, यानी कि असद लिखा करते थे, लेकिन बाद में चेंज कर दिए, गालिब लगाना स्टार्ट कर दिया और गालिब से ही मशहूर हुए। और उसके बाद से अल्ताफ़ हुसैन हाली का जो तखल्लुस है वो है हाली, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में हाली यूज़ करते हैं। इनकी जब शेर व शायरी को पढ़ेंगे तो हाली नाम देखने को मिलेगा, जिससे पता चलेगा कि वो जो शेर है वो हाली द्वारा लिखा गया है। उसी तरह सौदा, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का तखल्लुस क्या है? सौदा। इनके शेर व शायरी के लास्ट लाइन में सौदा देखने को मिलेगा। अनीस, मीर बबर अली अनीस का तखल्लुस क्या है? अनीस, ठीक है। उसी तरह दर्द, ख्वाजा मीर दर्द का तखल्लुस है दर्द। तो ये हो गया तखल्लुस। आगे बढ़ते हैं कुन्नियत। कुन्नियत किसे कहते हैं? वैसा नाम जो माँ बाप, बेटा या फिर बेटी या फिर किसी न किसी ताल्लुक के वजह से पुकारा जाए, उस तरह के नाम को कहते हैं हम लोग कुन्नियत। जैसे कि इब्न मरियम। कुन्नियत को पहचानने का ट्रिक ये है कि इस तरह के नाम के स्टार्टिंग में या तो इब्न रहेगा, नहीं तो अबू रहेगा, नहीं तो उम रहेगा, नहीं तो बिंत रहेगा। जिस भी नाम के स्टार्टिंग में आप लोग इस तरह इब्न या फिर अबू या फिर उम या फिर बिंत लिखा हुआ दिखाई दे, समझिएगा आंख बंद करके उसको आप लोग कुनियत लगा सकते हैं, क्योंकि उस तरह के नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं, कुनियत कहते हैं। इब्न मरियम मतलब क्या, क्या? सन ऑफ मरियम। इब्न का मतलब होता है सन ऑफ, सन ऑफ। इब्न मरियम यानी कि सन ऑफ मरियम, मरियम का बेटा। इब्न मरियम किसको कहा जाता है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को और किस नाम से पुकारा जाता है? इब्न मरियम के नाम से। तो इब्न मरियम यानी कि सन ऑफ मरियम, ये क्या, ये नाम क्या कहलाएगा? कुनियत कहलाएगा। उसी तरह अबुल कासिम, अबू का मतलब होता है फादर ऑफ। इसी वजह से लोग अपने मतलब पिताजी को, वालिद को अबू अबू भी बुलाते हैं, क्योंकि अबू का मतलब क्या होता है? फादर, फादर ऑफ। तो अबुल कासिम मतलब फादर ऑफ कासिम, कासिम के वालिद, ठीक है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
को अबुल कासिम कहा जाता था, तो अबुल कासिम क्या हो जाएगा? कुनियत। उम का मतलब होता है मदर ऑफ, उम कुलसुम। और बिंत का मतलब होता है डॉटर ऑफ, बिंत का मतलब होता है बेटी, उम का मतलब होता है मदर ऑफ यानी कि माँ, और अबू का मतलब होता है वालिद, और इब्न का मतलब होता है सन। तो जिस भी नाम के स्टार्टिंग में इब्न, अबू, उम या फिर बिंद दिखाई दे तो उस तरह के नाम को क्या कह देना है आप लोगों को? कुनियत कह देना है। ये पहचानने का ट्रिक है जो कि मैं आप लोगों को बता दी। आगे बढ़ते हैं, छठा है उर्फ। उर्फ तो बहुत ही आसान है समझना, आप लोग सुने भी होंगे उर्फ। असल नाम यानी कि रियल नेम के अलावा जो नाम आपकी खूबी या फिर कमी की वजह से लोग बचपन से ही पुकारते आ रहे हों, उस नाम को कहा जाता है उर्फ। हो सकता है आप में कोई खूबी हो, आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो तो आपको लोग बचपन से ही गुड़िया गुड़िया कहकर पुकारते आ रहे हों, ठीक है। या फिर आप में कोई कमी हो, जैसे कि आप बचपन से ही मोटे हो तो लोग आपको मोटू मोटू कहकर पुकारते होंगे, नहीं तो आप बहुत ज़्यादा पतले हो तो पतलू पतलू कहकर पुकारते होंगे। तो बचपन से जो नाम मशहूर हो जाता है आपकी खूबी या फिर कमी के वजह से लोग पुकारने लगते हैं प्यार से, ठीक है, तो उस नाम को उर्फ़ कहा जाता है। तो एग्जाम्पल मैं लिख दी हूँ टकलू। मान लीजिए कोई बचपन से टकला है, ठीक है, तो उसको बचपन से लोग क्या कहने लगते हैं, उसका रियल नाम भले ही अलग हो लेकिन प्यार से लोग क्या पुकारने लगते हैं, टकलू टकलू, ठीक है। तो टकलू क्या होगा, उर्फ हो जाएगा। उसी तरह मोटू, छोटू, बुद्धू, जुमराती, मंगलू, ये सभी नाम जो है ना गांव देहात में ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरह के सभी नाम क्या कहलाएंगे, उर्फ कहलाएंगे, जो कि रियल नाम को छोड़कर ये बचपन से ही लोग पुकारते आते हैं, उर्फ। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए यहाँ तक तो समझ में आ गया, अब आगे भी बहुत सारा टॉपिक बचा हुआ है। ऐसा मत सोचिए कि बस यहीं पर ख़त्म, नहीं, Urdu grammar के सभी टॉपिक को हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं ना, तो इतना आसानी से इतना जल्दी कैसे कंप्लीट हो जाएगा, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन Urdu grammar के सभी टॉपिक को हम लोग कंप्लीट करेंगे, जो कि आप लोग को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मैं थोड़ा फास्ट भी आप लोगों को समझाती हूँ। यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ एक और बात बता देना चाहती हूँ कि इसका पीडीएफ फ्री में डाल दिया जाएगा टेलीग्राम पर। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट नहीं भी लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाए फटाफट, लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, लिंक पर क्लिक करेंगे आसानी से जुड़ जाएंगे। वहाँ पर आज की इस वीडियो में जो कुछ भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी और पढ़ा रही हूँ, हर एक चीज़ का पीडीएफ टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाए और फ्री में पीडीएफ ले सकते हैं। चलिए अब आइए हम लोग आगे समझ लेते हैं। इतने सारे टॉपिक को देख सकते हैं, मैं फिर से बोर्ड पर लिख दी हूँ बहुत ही मेहनत और मशक्क़त के साथ। हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोगों के एग्जाम में, जितना भी टॉपिक यहाँ पर लिखा हुआ है किस किस तरह से पूछे जाएंगे मैं आप लोगों को बताऊँगी। सबसे पहला टॉपिक है साबका और दूसरा है लाहका, ये दोनों एक साथ समझिए। साबका जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्रीफिक्स, देखिए मैं लिख दी हूँ साबका जिसको इंग्लिश में क्या कहा जाता है प्रीफिक्स, और हिंदी में कहा जाता है उपसर्ग। यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह। हर्फ का मतलब समझते हैं ना, लेटर। उर्दू में लेटर को क्या कहते हैं? हर्फ कहते हैं। तो वैसा हर्फ या हर्फ का समूह यानी कि ग्रुप ऑफ लेटर जो किसी शब्द के, किसी लफ्ज़ के स्टार्टिंग में जुड़ जाए और उस शब्द का अर्थ बदल दे और एक नया लफ्ज़ बना ले, तो उस तरह के हर्फ या फिर हर्फ के समूह को यानी कि ग्रुप ऑफ लेटर को क्या कहते हैं? साबका कहते हैं। एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। देखिए, पहले एक लफ्ज़ था उम्मीद, ठीक है, उम्मीद एक लफ्ज़ था और उम्मीद के आगे ना जुड़ गया। ना में देखिए कितने हर्फ है, तो दो हर्फ है, एक नून है और एक अलिफ है, यानी कि ये दो हर्फ, दो लेटर का ग्रुप है, समूह है, ठीक है ना। तो ये दो हर्फ का समूह है जो कि इस उम्मीद, इस लफ्ज़ के स्टार्टिंग में जुड़ गया है और इस लफ्ज़ का अर्थ बदल दिया है। पहले उम्मीद था, अब ना जुड़कर ना उम्मीद हो गया है, यानी कि अर्थ बदल गया ना। पहले उम्मीद, अब ना उम्मीद, यानी कि अब कोई उम्मीद नहीं है, तो ना उम्मीद अर्थ बदल गया और एक नया शब्द बन गया ना, ना उम्मीद। तो इसी स्टार्टिंग में जुड़े हुए ये हर्फ के समूह को क्या कहेंगे हम लोग? साबका कहेंगे। इसको क्या कहेंगे? साबका कहेंगे, ठीक है। जो स्टार्टिंग में हर्फ या फिर हर्फ का समूह जुड़ता है और एक नया शब्द बना लेता है, इसी हर्फ या फिर हर्फ के समूह को कहा जाता है क्या? साबका। और इंग्लिश में प्रीफिक्स और हिंदी में उपसर्ग, ठीक है। पहले एक लफ्ज़ था जवाब, और जवाब के स्टार्टिंग में यानी कि शुरुआत में क्या जुड़ गया है? ला जुड़ गया है, यानी कि ये जो ला है ये हर्फ का समूह है, ग्रुप ऑफ लेटर है, इसमें लाम है और अलिफ है, यानी कि इसमें दो हर्फ है। तो दो हर्फ का ये समूह जो है ना, इस लफ्ज़ के स्टार्टिंग में जुड़कर एक नया लफ्ज़ बना लिया है, लाजवाब। पहले जवाब था, अब अर्थ बदल गया, लाजवाब हो गया, लाजवाब यानी कि जिसका कोई जवाब ना हो, ठीक है। तो लाजवाब ये एक नया शब्द बन गया। तो स्टार्टिंग में ये जो हर्फ लगा है ना, ये जो हरूफ लगा है, इसको क्या कहेंगे? साबका कहेंगे। उसी तरह बताइए ये जो लफ्ज़ है इसमें कौन सा साबका है बताइए। खुश नसीब में साबका है खुश, क्योंकि नसीब के स्टार्टिंग में क्या लगा है? खुश जुड़ा है, तो खुश को क्या कहेंगे? साबका कहेंगे। उसी तरह पहले हाजिर था और स्टार्टिंग में क्या लग गया? गैर लग गया, तो गैर हाजिर एक नया शब्द, एक नया लफ्ज़ बन गया। तो ये गैर को क्या कहेंगे? गैर को कहेंगे साबका। नेक्स्ट है अनपढ़। अनपढ़, पहले पढ़ था, स्टार्टिंग में क्या लग गया? अन हो गया, अन लग गया, तो अनपढ़ एक नया शब्द बन गया और एक अर्थ भी बदल गया। पहले पढ़ था और अब स्टार्टिंग में अन लग गया तो अनपढ़ हो गया, यानी कि अर्थ भी बदल गया और नया शब्द भी बन गया। तो अन को क्या कहेंगे? साबका कहेंगे। उसी तरह अनमोल में बताइए साबका क्या है? अनमोल में साबका है अन, क्योंकि स्टार्टिंग में अन लगा है, पहले मोल था और स्टार्टिंग में क्या लग गया? अन, तो अन हो गया साबका। उसी तरह बेगुनाह में साबका बे होगा, क्योंकि स्टार्ट गुनाह के स्टार्टिंग में क्या लग गया था, क्या लग गया है, बे लग गया है, तो बेगुनाह बन गया है, इस वजह से बे हो जाएगा क्या, साबका, प्रीफिक्स वगैरह वगैरह। बहुत सारे आप लोगों को लफ्ज़ मिलेंगे जो कि जिसमें आप लोगों को साबका देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सारे साबका थे। और याद रखने का ट्रिक भी मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। देखिए, सौ से साबका और सौ से शुरू, यानी कि जो हर्फ या फिर हर्फ का समूह किसी लफ्ज़ के शुरू में जुड़ जाए, स से साबका स से शुरू, यानी किसी किसी लफ्ज़ के शुरू में जुड़ जाए तो उस हर्फ या फिर हर्फ के समूह को क्या कहते हैं, साबका कहते हैं। और जस्ट इसका अपोजिट होता है लाहका। इसका भी याद रखने का ट्रिक है, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी लफ्ज़ यानी कि शब्द के लास्ट में जुड़ जाए, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि जो लास्ट में जुड़ जाए उसको क्या कहते हैं, लाहका कहते हैं। पहले मदद था, ये एक लफ्ज़ था मदद, और लास्ट में क्या जुड़ गया है, लास्ट में जुड़ गया है गार, तो गार ये लास्ट में जुड़ा है ना, ये हर्फ का जो समूह है, बताइए इसमें कितने हर्फ है, गाफ है, अलिफ है और रे है, यानी कि इसमें तीन हर्फ है। तो ये जो हर्फ का समूह है ये लास्ट में आकर जुड़ा है, इसी वजह से ये जो गार है इसको क्या कहेंगे, लाहका कहेंगे, ठीक है। पहले ज़मीन था और लास्ट में दार जुड़ गया है, तो लास्ट में ये जो दार जुड़ा है ना, इसी को क्या कहेंगे, लाहका कहेंगे। तो I hope आप लोगों को याद रखने का ट्रिक भी समझ में आ गया होगा। स से साबका, स से शुरू, जो कि शुरू में जुड़ जाए, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि जो लास्ट में जुड़ जाए, ठीक है। ताकतवर, पहले ताकत था और लास्ट में क्या जुड़ गया है, वर जुड़ गया है, वो और दो हर्फ का ये समूह है, दो लेटर का ये ग्रुप है, तो वर को क्या कहेंगे, लाहका कहेंगे। बताइए तजुर्बाकार में लाहका कौन सा है, पहले तजुर्बा था और लास्ट में कार जुड़ गया, यानी कि कार क्या है, ये एक लाहका है। लाहका को इंग्लिश में कहा जाता है सफिक्स और हिंदी में कहा जाता है प्रत्यय। हिंदी में भी हालांकि मैं आप लोगों को प्रीफिक्स और सफिक्स यानी कि उपसर्ग और प्रत्यय को पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं हिंदी व्याकरण तो भी पढ़ सकते हैं, लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग जाकर हिंदी ग्रामर को भी पढ़ लीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन ढंग से हिंदी ग्रामर को भी मैं पढ़ाई हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जादूगर, ये जो लफ्ज़ है इसमें बताइए लाहका कौन है, गर है, क्योंकि जादू के लास्ट में गर जुड़ा है ना, तो गर क्या हो जाएगा, लाहका। उसी तरह अकलमंद में जो लाहका है वो है मंद, क्योंकि पहले अकल था लास्ट में मंद जुड़ा है। उसी तरह कामयाब में बताइए लाहका कौन है, कामयाब में याब लाहका है, पहले स्टार्टिंग में काम था और लास्ट में क्या जुड़ गया है, याब जुड़ गया है, तो कामयाब। नज़रबंद में लाहका कौन सा है, तो बंद है, वगैरह वगैरह ढेर सारे लफ्ज़ आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिसमें साबका और लाहका होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ से किस तरह से पूछा जाता है, बहुत ही आसान तरीके से पूछा जाता है। देखिए क्वेश्चन पूछता है कि मुंदरजा ज़ैल में से साबका की पहचान कीजिए, ठीक है। नीचे चार ऑप्शन देता है, आप लोगों को पता है। तीन ऑप्शन में वैसे लफ्ज़ देगा जिसमें लाहका हो और एक ऐसा एक ऑप्शन में एक ऐसा लफ्ज़ देगा जिसमें साबका हो और साबका की पहचान आप लोगों को करना रहेगा, तो आराम से आप लोग अब पहचान सकते हैं, ठीक है। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि मुंदरजा ज़ैल में से लाहका कौन है, लाहका की पहचान कीजिए। तो नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, तीन ऑप्शन में वैसे लफ्ज़ दिया जाएगा जिसमें साबका हो और एक ऑप्शन में एक ऐसा लफ्ज़ दिया जाएगा जिसमें लाहका हो और वही होगा आप लोगों का जवाब। तो अब आप आसानी से बता सकते हैं। या फिर कोई भी एक लफ्ज़ भी उठा कर दे देगा ना, जैसे कि तजुर्बाकार में लाहका कौन है, और ऑप्शन ए में दिया रहेगा तजुर्बा, बी में दे देगा कार, सी में दे देगा आर, डी में दे देगा त। तो बताइए तजुर्बाकार में लाहका कौन है? कार है। जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे आसानी से बता सकते हैं आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक को समझते हैं, जो कि ये बहुत ही कॉमन सा टॉपिक है जो कि हर एग्जाम में पूछा जाता है, वाहिद से जमा बनाने का। और वैसे भी आप लोग को पता भी होगा, वाहिद का मतलब होता है सिंगुलर, यानी कि एक वचन। किसी भी एक चीज़ को हम लोग वाहिद कहते हैं, यानी कि सिंगुलर कहते हैं। एक मार्कर वाहिद कहलाएगा, एक आंख वाहिद कहलाएगा, कोई भी एक चीज़, एक ग्लास वाहिद, एक लाइट वाहिद, एक पंखा वाहिद, एक कैमरा वाहिद, मतलब कोई भी एक चीज़ को हम क्या कहते हैं? वाहिद कहते हैं। और जमा, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है प्लूरल और हिंदी में कहते हैं बहुवचन, उस जमा किसे कहते हैं? एक से ज़्यादा सामान अगर हो गया तो उसको कहते हैं हम लोग जमा। जैसे कि एक मार्कर था तो वाहिद कह रहे थे हम लोग, एक से ज़्यादा मार्कर हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, तो उसको क्या कहेंगे? जमा कहेंगे। एक आँख था तो वाहिद, एक से ज़्यादा आँख यानी कि दो आँखें हो गई तो फिर क्या कहलाएगा? जमा कहलाएगा। एक लाइट है तो वाहिद, एक से ज़्यादा लाइट है तो जमा, ठीक है। तो एक से ज़्यादा सामान को, एक से ज़्यादा चीज़ों को क्या कहते हैं हम लोग? जमा कहते हैं। ये बहुत आसान होता है, लेकिन इतना आसान आप लोग के एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। वाहिद से जमा बनाने का कोई ट्रिक नहीं है, आप लोग को याद ही करना रहता है और इसी वजह से ये टॉपिक टफ हो जाता है स्टूडेंट के लिए। जैसे कि एग्जाम्पल मैं लिख दी हूँ सवाल, अगर एक सवाल है तो वाहिद, ठीक है, और एक से ज़्यादा सवाल एक साथ आ गए तो फिर उस एक से ज़्यादा सवाल को क्या कहेंगे? सवालात, यानी कि सवाल का जमा प्लूरल बहुवचन क्या होगा? सवालात। एक सवाल तो वाहिद, और एक से ज़्यादा सवाल हो गए तो उसको क्या कहेंगे? सवालात, यानी कि सवाल का जमा क्या हो गया? सवालात, ठीक है, यानी कि ढेर सारे सवाल, ठीक है। तो इतना आसान आप लोग के एग्जाम में नहीं पूछा जाता है कि बताइए सवाल का जमा क्या होगा, तो आप लोग आसानी से बता सकते हैं सवाल। जवाब का जमा क्या होगा तो आप लोग आसानी से बता सकते हैं जवाबात, यानी कि ढेर सारे जवाब। क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में इस तरह से पूछा जाता है कि बताइए हकीकत का जमा क्या होगा। ऑप्शन ए में दे देगा हकीकतें, बी में दे देगा हकीकतों, सी में दे देगा हकायक और डी में दे देगा हुकूक। बताइए हकीकत का जमा क्या होगा? प्लूरल यानी कि बहुवचन। अब बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना हकीकत का जमा हकीकतें लगा कर चले आएंगे, जो कि डायरेक्ट गलत हो जाएगा, क्योंकि हकीकत का जमा उर्दू में हकीकतें नहीं होता है। जी नहीं, हकीकत का जमा होता है हक़ाइक़। तो इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि वाहिद से जमा ये कॉमन सा टॉपिक है, साधारण सा टॉपिक है जो कि हर एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन बहुत टफ भी होता है ये। अगर आप लोगों को पता है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन नहीं पता है तो फिर आखिर क्या करेंगे। वाहिद से जमा नहीं पता है तो आप लोगों को यहाँ पर याद ही करना पड़-, पड़ेगा। वाहिद से जमा, सवाल, सवाल का जमा क्या होगा? सवालात। उसी तरह लफ्ज़ का जमा अल्फाज, एक लफ्ज़ है तो वो हो गया वाहिद, और एक से ज़्यादा लफ्ज़ को अल्फाज कहेंगे, यानी कि लफ्ज़ का जमा अल्फाज। उसी तरह मंजिल, ये एक वाहिद है और मंज-, मंजिल का जमा क्या होगा? मनाजिल। हकीकत, ये एक वाहिद है और इसका जमा क्या होगा? हक़ाइक़। शायर वाहिद है, ठीक है, और इसका जमा क्या होगा? शुअरा, यानी कि एक से ज़्यादा शायर, ठीक है। जिस्म, ये एक वाहिद है और इसका जमा क्या होगा? अजसाम। किस्म, उसका भी जमा अक़साम। तो इस तरह से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा और बोलेगा कि बताइए इसका जमा क्या होगा, ठीक है। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज में से कौन वाहिद है, और चार ऑप्शन दिया रहेगा, तीन में जमा लफ्ज़ दे देगा और एक में वाहिद लफ्ज़ दे देगा, तो वही हो जाएगा आप लोगों का आंसर। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज में से कौन जमा लफ्ज़ है, और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, तीन में वाहिद लफ्ज़ दे देगा और एक में जमा लफ्ज़ दे देगा, तो वही हो जाएगा आप लोगों का आंसर। तो आप लोग यहाँ पर इस टॉपिक को ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साबका लाहका से एक एक क्वेश्चन आता है और वाहिद जमा से ना दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं कम से कम। आगे बढ़ते हैं, मुतरादिफ लफ्ज़ को समझते हैं कि मुतरादिफ लफ्ज़ किसे कहते हैं। देखिए, मुतरादिफ को इंग्लिश में कहा जाता है सिनोनिम और हिंदी में कहा जाता है पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द आप लोग हिंदी में भी पढ़े होंगे, इंग्लिश में भी सिनोनिम पढ़े होंगे। The word that has the same meaning of the another word is called synonym, यानी कि एक ऐसा वर्ड जिसका बिल्कुल सेम मीनिंग निकलता हो दूसरे वर्ड का, तो वो एक दूसरे को क्या कहलाते हैं? सिनोनिम कहलाते हैं। ज़रा इसको हम लोग उर्दू में समझते हैं। मुतरादिफ लफ्ज़ किसे कहते हैं, समझिए। यहाँ पर एक समान अर्थ रखने वाले लफ्ज़ को कहते हैं मुतरादिफ लफ्ज़। जैसे कि अकेला बोलिए या फिर तन्हा बोलिए, बात एक ही है। अकेला का अकेला मतलब भी अकेला में हमारे साथ कोई नहीं है, और तन्हा का मतलब भी क्या, अकेला मतलब हमारे साथ कोई नहीं है। तो अकेला बोलिए, तन्हा बोलिए, बात एक ही है, दोनों का अर्थ एक ही है, दोनों का मानी एक ही निकल रहा है। तो ये दोनों लफ्ज़ एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? मुतरादिफ कहलाएंगे, यानी कि सिनोनिम कहलाएंगे। ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एक समान अर्थ रखने वाले लफ्ज़ को, एक जैसे मानी रखने वाले लफ्ज़ को हम लोग क्या कहते हैं? मुतरादिफ लफ्ज़ कहते हैं। ठीक है, और इसी को इंग्लिश में कहा जाता है सिनोनिम। उसी तरह आगाज़, इब्तदा, आगाज़ बोलिए या फिर इब्तदा बोलिए, दोनों का मतलब होता है शुरुआत। ठीक है, अंधेरा बोलिए या फिर तारीकी बोलिए, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो ये एक दूसरे के क्या है? मुतरादिफ लफ्ज़ है। क्वेश्चन भी इसी तरीके से पूछा जाएगा कि बताइए सूरज का मुतरादिफ क्या होगा, ऑप्शन ए में दिया रहेगा आब, बी में दिया रहेगा आफ्ताब, सी में दिया रहेगा कमर, डी में दिया रहेगा चमन। तो सूरज का मुतरादिफ क्या होता है? सूरज का एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ कौन सा है? तो आफ्ताब। ऑप्शन में जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे टिक कर दीजिए। तो वही मैं बताना चाह रही हूँ यहाँ पर, चमन का मुतरादिफ क्या होगा? गुलशन। सूरज का मुतरादिफ क्या होगा? यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ कौन है? आफ्ताब। सूरज का मुतरादिफ आफ्ताब हो गया। पानी बोलिए या फिर आप बोलिए, बात एक ही है। सूरज बोलिए या फिर आफ्ताब बोलिए, बात एक ही है। पानी आप दोनों का मतलब एक होता है। आब ज़मज़म आप लोग सुने होंगे ना, यानी कि ज़मज़म का पानी, ठीक है। रंज बोलिए फिर गम बोलिए या फिर अलम बोलिए, बात एक ही है। तो ये हो गया मुतरादिफ लफ्ज़। आगे बढ़ते हैं, ज़िद, अजदाद या फिर मुतज़ाद लफ्ज़ किसे कहते हैं? ज़िद बोलिए या फिर अजदाद बोलिए, क्योंकि ज़िद एक सिंगुलर यानी कि वाहिद है और इसी का जमा होता है अजदाद। ज़िद का ही जमा यानी कि प्लूरल क्या है? अजदाद। ज़िद बोलिए, अजदाद बोलिए या फिर मुतज़ाद लफ्ज़ बोलिए, बात एक ही है। इसी को इंग्लिश में कहा जाता है एंटोनिम और हिंदी में क्या कहा जाता है? विपरीतार्थक शब्द। यानी कि क्या हिंदी में पढ़े होंगे ना, विपरीतार्थक शब्द यानी कि विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द क्या कहलाता है? विपरीतार्थक शब्द। और उसी को इंग्लिश में कहते हैं एंटोनिम और उसी को उर्दू में कहा जाता है मुतज़ाद या फिर ज़िद। जैसे कि आसमान का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? आसमान का उल्टा क्या होगा? उल्टा अर्थ रखने वाला तो ज़मीन, तो आसमान का उल्टा ज़मीन, तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग? ज़िद। आसमान का ज़िद क्या होगा? तो ज़मीन, ठीक है। सूरज का ज़िद क्या होगा? तो चांद। गरम का ज़िद क्या होगा? तो ठंडा। आग का ज़िद क्या होगा? पानी, ठीक है। तो ज़िद का मतलब समझिए कि अपोजिट वर्ड, अपोजिट वर्ड यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द को क्या कहते हैं? ज़िद या फिर मुतज़ाद, इंग्लिश में एंटोनिम, ठीक है। तो अब यहाँ पर इतना आसान सवाल नहीं पूछा जाएगा आपसे, क्वेश्चन इतना आसान थोड़ा ना पूछा जाएगा कि बताइए आसमान का ज़िद क्या होगा, तो आप तो आसानी से बता सकते हैं, ये तो बच्चा भी बता सकता है कि आसमान का उल्टा ज़िद ज़मीन होगा, लेकिन इतना आसान नहीं पूछा जाता है। आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाएगा कि बताइए हक का ज़िद क्या होगा। अब बताइए हक का उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है, लफ्ज़ कौन सा है? नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, पता रहेगा तभी तो आप लोग बताएंगे ना। तो समझिए यहाँ पर सवाब का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द होता है अजाब, ठीक है, यानी कि सवाब का उल्टा अजाब। करीब का उल्टा बईद, ठीक है। बहार का ख़िज़ा, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ये एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, बहार का ज़िद क्या होता है तो ख़िज़ा। हक का बातिल, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। फ़तह का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द जो अपोजिट वर्ड है वो है शिकस्त। फ़तह का मतलब होता है जीत जाना, शिकस्त का मतलब होता है हार, और नसीब का उल्टा क्या होता है? फिराज, वगैरह वगैरह। ढेर सारे इस दुनिया में लफ्ज़ है जो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, उसी को क्या कहा जाता है? ज़िद या फिर मुतज़ाद उर्दू में कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक भी बहुत ही कॉमन है, लफ्ज़ का मानी पूछता है, कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि बताइए इस लफ्ज़ का मानी क्या होगा, ठीक है। तो लफ्ज़ का मानी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग को याद ही करना पड़ेगा, इसका तो कोई ट्रिक ही नहीं है। अब सोचेंगे कि आप लोग हर चीज़ का ट्रिक मिल जाए तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो लफ्ज़ का मानी आप लोग को याद करना पड़ेगा। जैसे कि अकरब का मानी क्या होता है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि अकरब का मानी क्या होता है ट्वेल्थ क्लास में। तो बताइए अकरब का मतलब होता है बिच्छू। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को बिच्छू दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है, अगर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो। सादिक का मतलब क्या होता है? सच बोलने वाला। फ़हम का मतलब क्या होता है? समझ। जदीद का मतलब क्या होता है? नया। कदीम का मतलब होता है पुराना। जमील का मतलब होता है खूबसूरत। जाबिर का मतलब होता है जुल्म करने वाला। हुजूम का मतलब होता है भीड़। कमर का मतलब होता है चांद। काहिल का मतलब होता है सुस्त वगैरह वगैरह। बहुत सारे इस दुनिया में लफ्ज़ हैं जिसका मानी आप लोगों को नहीं पता है, तो आप लोगों को मानी याद करना पड़ेगा। इसमें तो कोई गुंजाइश ही नहीं है ट्रिक वाली बात की, ठीक है। इसमें ट्रिक कोई काम नहीं करने वाला है, आप लोग को याद रखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है मुज़क्कर और उसके बाद से है मुअन्नस। मुज़क्कर को तज़कीर भी कहा जाता है और मुअन्नस को तानीस भी कहा जाता है। मुज़क्कर को हिंदी में कहते हैं हम लोग पुल्लिंग और मुअन्नस को हिंदी में कहा जाता है स्त्रीलिंग। पढ़े होंगे। मुज़क्कर किसे कहते हैं? पुल्लिंग। जिस लफ्ज़ से, जिस शब्द से किसी पुरुष जाति का होना पता चले, यानी कि किसी मेल का होना पता चले, उस लफ्ज़ को हम लोग कहते हैं मुज़क्कर और हिंदी में कहा जाता है पुल्लिंग। जैसे कि मैं बोल दी मामा, दादा, चाचा, नाना, इससे पता क्या चल रहा है कि ये सभी लोग पुरुष हैं, मेल हैं। तो इस तरह के लफ्ज़ को क्या कहा जाएगा? मुज़क्कर, जिससे किसी पुरुष जाति का होना पता चले। और जस्ट इसका उल्टा होता है मुअन्नस, यानी कि स्त्रीलिंग, जिस लफ्ज़ से किसी स्त्री जाति का होना पता चले, किसी फीमेल का होना पता चले, उसको कहते हैं हम लोग क्या? मुअन्नस। जैसे कि दादी, मामी, चाची, नानी, इस लफ्ज़ से क्या पता चल रहा है कि ये लोग फीमेल हैं, यानी कि स्त्री हैं। तो इस तरह के लफ्ज़ को कहा जाएगा मुअन्नस। लेकिन इतना आसान नहीं पूछा जाता है आप लोगों के एग्ज़ाम में। ऐसा लफ्ज़ उठाएगा जिसका आप लोगों को मुज़क्कर मुअन्नस पता ही नहीं है, यानी कि जिन्स पता ही नहीं है। जैसे कि सुबह, बताइए सुबह होता है कि सुबह होती है, सुबह मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, नहीं पता है ना। अब पता भी होगा, पता होगा तो और अच्छी बात है। सुबह होती है यानी कि सुबह एक मुअन्नस लफ्ज़ है, ठीक है। तो इसी वजह से मैं यहाँ पर लिख भी दी हूँ मुज़क्कर मुअन्नस के कुछ एग्जाम्पल, लेकिन मैं आप लोग को एक सेपरेट वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से मुज़क्कर और मुअन्नस पहचानने का एकदम ज़बरदस्त ट्रिक बताई हूँ। अगर आप लोग वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर उस वीडियो को देख लीजिएगा और मुज़क्कर और मुअन्नस को पहचानने का ट्रिक समझ जाइएगा। वो ट्रिक को देखने के बाद, समझने के बाद आप लोग आसानी से मुज़क्कर मुअन्नस लफ्ज़ को बता सकते हैं, एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर फिर से मैं आप लोग को बता दूंगी, टेंशन ना लीजिए। मुज़क्कर का एग्जाम्पल मैं लिख दी हूँ मोती।
मोती चमकीला होता है, ना कि चमकीली होती है। सुने होंगे ना, मोती चमकीला होता है, यानी कि मोती क्या है, मुज़क्कर है। दही, दही खट्टा है, दही खट्टी है थोड़ा ना होता है, यानी कि दही खट्टा है, दही क्या है, मुज़क्कर, यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ है। उसी तरह बचपन, अब ट्रिक मैं आप लोगों को बता देती हूँ, जिस लफ्ज़ के लास्ट में पन लगा हो ना, जिस लफ्ज़ के लास्ट में पन लगा हो उसको समझिएगा कि वो लफ्ज़ क्या है, एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। जैसे कि बचपन, दीवानपन, लड़कपन, लास्ट में क्या रहा है, पन पन पन, तो जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में पन आए उसको आप लोगों को मुज़क्कर कह देना है, ठीक है। उसी तरह यहाँ पर देखिए कलमदान, जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में दान आए उस लफ्ज़ को क्या कह देना है कि वो लफ्ज़ क्या है, मुज़क्कर है, ठीक है। उसी तरह जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में ज़ार आए, जैसे कि बाज़ार यहाँ पर है ना, तो जिस लफ्ज़ के लास्ट में ज़ार आता है उसको हम लोग मुज़क्कर कहते हैं, यानी कि पुल्लिंग कहते हैं। तो बाज़ार भी क्या है, मुज़क्कर है। गुसल खाना, जिस लफ्ज़ के लास्ट में खाना आए, गुसल खाना आया है ना, तो उस लफ्ज़ को क्या कहेंगे, मुज़क्कर लफ्ज़, ठीक है। कलम साज, जिस लफ्ज़ के लास्ट में साज आता है, याद रखिएगा उसको भी आप लोग को मुज़क्कर टिक करना है, ठीक है। वक्त क्या है बताइए, वक्त मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, तो वक्त मुज़क्कर है। मेरे जाने का वक्त हो गया, यानी कि वक्त एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, याद रखना है। काजल भी एक मुज़क्कर लफ्ज़ है और ये आप लोग के मॉडल पेपर में पूछा हुआ सवाल है। क्वेश्चन पूछा था कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन मुज़क्कर लफ्ज़ है, नीचे तीन मुअन्नस लफ्ज़ दिए गए थे और एक मुज़क्कर लफ्ज़ दिया गया था, ठीक है। तो एक काजल क्या है, एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। बुखार, बुखार मुझे हो गया है, मुझे बुखार हो गया है ना कि हो गई है, तो बुखार क्या है, मुज़क्कर लफ्ज़ है। दरिया, घी, पागल, पत्थर वगैरह वगैरह, ये सभी लफ्ज़ क्या है, मुज़क्कर लफ्ज़ है। इस तरह से आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। मुंदरजा ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है या फिर मुंदरजा ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है या फिर मुंदरजा ज़ैल में से कौन मुअन्नस लफ्ज़ नहीं है, इस तरह से भी पूछ सकता है। नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, आप लोग को बताना होगा। तो बस आप लोग को ट्रिक पता रहना चाहिए, आसानी से आप लोग मुज़क्कर मुअन्नस बता सकते हैं। अब मैं आप लोग को ट्रिक भी बता दे रही हूँ, कुछ का तो यहाँ पर बता ही दी, इसके अलावा भी कुछ ट्रिक है जो कि मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ मुज़क्कर को पहचानने का। मुज़क्कर को पहचानने का ट्रिक ये है कि आप देखिएगा कि अगर वो दिन का नाम होगा ना तो वो मुज़क्कर होगा। दिन जैसे कि रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, यानी कि जुमरात को छोड़ करके जितने भी दिन के नाम है ना वो सभी मुज़क्कर कहलाते हैं, सिर्फ बृहस्पतिवार यानी कि जुमरात को छोड़ करके। और सभी महीनों के नाम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, सभी महीनों के नाम भी मुज़क्कर कहलाते हैं। इसके अलावा जितने भी शहर है, मुल्क है, उन सभी मुल्कों के नाम क्या कहलाते हैं, मुज़क्कर ही कहलाते हैं। इसके अलावा बात की जाए जमुना और गंगा नदी को छोड़कर जितनी भी नदी पहाड़ है इस दुनिया में, सभी नदी और पहाड़ का नाम मुज़क्कर कहलाता है। ये आप यूँ कह सकते हैं ट्रिक है, आसानी से आप लोग पहचान सकते हैं। अब मुअन्नस का भी बता दे रही हूँ, सभी आवाज़ों के नाम मुअन्नस कहलाते हैं और छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों के नाम भी मुअन्नस कहलाते हैं। मुअन्नस जो लफ्ज़ होता है ना, अक्सर इसके लास्ट में छोटी ये रहता है, ठीक है, छोटी ये। हालांकि आप देख सकते हैं मोती में भी छोटी ये है, दही में भी छोटी ये। कभी-कभी आप लोग केमिस्ट्री में अपवाद पढ़े होंगे ना, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी होता है, उर्दू में भी कभी-कभी अपवाद हो जाता है। मोती में भी लास्ट में छोटी ये है, दही में भी लास्ट में छोटी ये है, जबकि इसको मुअन्नस होना चाहिए, लेकिन है ये मुज़क्कर। ये कभी-कभी आप यूँ कह सकते हैं कि अपवाद हो जाता है, हमेशा नहीं। तो जिस भी लफ्ज़ के लास्ट में छोटी ये दिखाई दे उसको मुअन्नस कह देना है। छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों के नाम मुअन्नस कहलाते हैं। इसके अलावा जितने भी आवाज़ है सभी आवाज़ों को हम क्या कहेंगे, मुअन्नस कहेंगे, यानी कि तानीस कहेंगे। धूप क्या है बताइए, धूप एक मुअन्नस लफ्ज़ है। धूप निकला है नहीं, बल्कि धूप निकली है, धूप निकली है, धूप मुअन्नस लफ्ज़ है। उसी तरह तस्वीर, तस्वीर अच्छी है, तस्वीर एक मुअन्नस लफ्ज़ है, यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। सुबह, ये भी क्या है, सुबह भी एक मुअन्नस लफ्ज़ है। टोपी, दुनिया, दुनिया एक मुअन्नस लफ्ज़ है, यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। किताब भी एक मुअन्नस लफ्ज़ है, यानी कि आप लोग सुने होंगे ये मेरी किताब है मुझे वापस करो, यानी कि मेरी किताब है, मेरा किताब नहीं मेरी किताब, किताब एक मुअन्नस लफ्ज़ है। उसी तरह बंदरगाह, बंदरगाह भी एक मुअन्नस लफ्ज़ है। और यहाँ पर ट्रिक भी, भी मैं बता दे रही हूँ, जिस लफ्ज़ के लास्ट में गाह लगा हो, जैसे कि बंदरगाह के लास्ट में क्या लगा है, गाह लगा है, तो इसको क्या कहेंगे, मुअन्नस कहेंगे, ठीक है। जैसे कि जलसा गाह, ईदगाह, लास्ट में गाह गाह लगा रहता है ना, तो उस तरह के लफ्ज़ को क्या कहना है, मुअन्नस कहना है। छपाई, देखिए लास्ट में ये वाला इस तरह का ई अगर दिखाई देना, इस तरह का ई, तो उसको भी आप लोग मुज़क्कर धीरे से टिक कर दीजिए, सॉरी मुअन्नस टिक कर दीजिएगा, क्योंकि जिस लफ्ज़ के लास्ट में इस तरह का ई रहता है, ठीक है, छपाई में जिस तरह का लास्ट में ये ई है ना, जिस तरह इस तरह का ई जिस लफ्ज़ के लास्ट में रहेगा उसको आप लोगों को मुअन्नस कह देना है, ठीक है। मुस्कुराहट, जिस भी लफ्ज़ लफ्ज़ के लास्ट में हट रहे, तो रहे या फिर नत रहे, उस लफ्ज़ को कहा जाता है कि वो लफ्ज़ क्या है, मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है, ठीक है। हवा भी क्या है, मुअन्नस है, हवा चल रही है ना कि चल रहा है। उसी तरह आदत, बोतल वगैरह, ये सभी लफ्ज़ क्या है, मुअन्नस है। तो यहाँ पर आप लोग मुज़क्कर और मुअन्नस समझ गए, इससे एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। ट्रिक तो मैं आप लोगों को बता दी, आप लोग सोच रहे होंगे कि जो मैं सेपरेट वीडियो में मुज़क्कर मुअन्नस का ट्रिक बताई हूँ उसमें और ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई होंगी और बताई होंगी, तो आप लोग उस वीडियो को भी देख सकते हैं। लेकिन मैं बोल रही हूँ ना, जो उस वीडियो में ट्रिक बताई हूँ वो ट्रिक मैं आप लोग को दोबारा यहाँ पर बता ही दी, तो आप लोग चाहे तो उस वीडियो को देख भी सकते हैं और नहीं भी देखते हैं तो यहाँ पर ट्रिक तो मैं आप लोग को बता ही दी, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो मुज़क्कर मुअन्नस से एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो टॉपिक है वो है जुमला दुरुस्त करने के लिए आप लोग के एग्जाम में आता है कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन सा जुमला दुरुस्त है, यानी कि सही है, परफेक्ट है। चार ऑप्शन दिया रहेगा, आप लोगों को बताना रहेगा कि कौन सा जुमला सही है यानी कि दुरुस्त है। जैसे कि एग्जाम्पल मैं लिख दी हूँ, इस महल में, इस महल की दीवार पत्थर से बनी है। इस महल की दीवार जो है वो पत्थर से बनी है, ये एक सेंटेंस है यानी कि जुमला है। जुमला तो आप लोग समझते हैं, सेंटेंस को ही कहा जाता है जुमला। इस महल की दीवार पत्थर से बनी है, ये एक सेंटेंस है जो कि बिल्कुल दुरुस्त ये जुमला है। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन सा जुमला दुरुस्त है और चार ऑप्शन दिया रहेगा। और मान लीजिए ऑप्शन ए में दे दिया कि इस महल की दीवार पत्थर से बना है, बनी है नहीं बना है, ध्यान दीजिएगा बना है यानी कि गलत जुमला हो गया ये, लास्ट में बनी है होना चाहिए, बना है दे दिया यानी कि जुमला गलत हो गया। बी में दे दिया मान लीजिए कि इस महल की दीवार पत्थर से बनी है, ये वाला जो है है ना उस तरह का है ना देकर इस तरह का है दे दे, ये वाला है दे दे, ठीक है, तो ये भी गलत जुमला हो जाएगा। उसके बाद से मान लीजिए सी में दे दिया कि इस महल का दीवार पत्थर से बना हुआ है, कि नहीं का दे दे, का दीवार पत्थर से बना हुआ है, तो भी तो ये जुमला गलत हो जाएगा ना। और डी में दे दे सही जुमला, इस महल की दीवार पत्थर से बनी है, तो सही जुमला यही है ना, इस महल की दीवार पत्थर से बनी है। तो यही आप लोगों को जुमला सेंटेंस देखना रहता है कि कौन सा जुमला सही है, ठीक है। लास्ट में जो है है और ये वाला है है, इसको भी ध्यान रखना ज़रूरी होता है। क्वेश्चन मान लीजिए इसी तरीके से पूछ दिया कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन सा जुमला दुरुस्त है, और ऑप्शन ए में दे दिया नदीम ने आया है, बी में दे दिया नदीम आया है, और सी में दे दिया नदीम आया है, ये वाला है, ये वाला लास्ट में है दे दिया। ऑप्शन ए में दे दिया नदीम ने आया है, मान लीजिए बी में दे दिया नदीम आया है इस तरह, और सी में दे दिया नदीम आया है लास्ट में ये वाला है, और डी में दे दिया नदीम को आया है। तो सही जुमला कौन सा है? यही ना है, नदीम आया है, सही जुमला यही होगा, दुरुस्त जुमला यही होगा। तो बस इसी तरीके से आप लोग को पहचानना रहता है, ये आसान होता है। जुमला दुरुस्त करने वाला जो क्वेश्चन होता है ना, ये आसान क्वेश्चन होता है, ये तो आप लोग बना ही सकते हैं। तुम्हारी याद सताती है, ऑप्शन ए में दे देगा तुम्हारा याद सताता है, बी में दे देगा तुम्हारी याद सताता है, डी में सी में दे देगा तुम्हारी याद सताती, और है जो देगा वो वो वाला है देगा, मतलब नुगुन्ना वाला है देगा, ठीक है। उसके बाद से डी में सही जुमला दे देगा तुम्हारी याद सताती है, तो सही जुमला आप लोगों को इसी तरीके से पहचानना रहता है। तो ये हो गया जुमला दुरुस्त करने वाली बात। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है इसमें सिफत, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एडजेक्टिव और हिंदी में कहा जाता है विशेषण। इसमें सिफत किसे कहते हैं? इसम का मतलब मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, नाम समझिएगा, जब भी, भी मैं इसम बोलूँगी तो समझिएगा नाम। इसमें सिफत यानी कि वह नाम जो विशेषता को बताए, यानी कि क्वालिटी को बताए, उसे कहते हैं हम लोग इसमें सिफत। एडजेक्टिव आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे, हिंदी में विशेषण पढ़े होंगे जो विशेषता को बताए, तो वही चीज़ आप लोग को उर्दू में पढ़ना है इसमें सिफत, जो विशेषता यानी कि क्वालिटी बताए। जैसे कि लाल फूल, यहाँ पर फूल जो है ना, फूल की क्वालिटी, फूल लाल है, ये कौन बता रहा है? ये लफ्ज़ बता रहा है। फूल लाल, लाल फूल, तो फूल की क्वालिटी विशेषता कौन बता रहा है? ये लफ्ज़ लाल, कि फूल लाल है। तो लाल ये जो लफ्ज़ है ना, इसको क्या कहेंगे? इसमें सिफत कहेंगे, जो विशेषता यानी कि क्वालिटी को बताए। लाल फूल यानी कि फूल की विशेषता कौन बता रहा है? लाल बता रहा है, यानी कि फूल कैसा है? तो लाल है, तो लाल ये हो जाएगा क्या? इसमें सिफत। उसी तरह मैला कपड़ा, कपड़ा कैसा है, कपड़ा की क्वालिटी कौन बता रहा है? तो मैला बता रहा है कि कपड़ा क्या है, मैला है, तो मैला, मैला क्या कहलाएगा? इसमें सिफत कहलाएगा। उसी तरह खूबसूरत लड़की, लड़की की क्वालिटी विशेषता को कौन बता रहा है? ये खूबसूरत बता रहा है कि लड़की कैसी है, खूबसूरत है, तो खूबसूरत ये जो लफ्ज़ है, ये जो इस्म है, ये क्या कहलाएगा? इसमें सिफत कहलाएगा। उसी तरह नेक लड़का, लड़का कैसा है? तो नेक है, तो नेक को क्या कहेंगे? नेक को कहेंगे इसमें सिफत, क्योंकि ये विशेषता बता रहा है लड़का का कि लड़का नेक है। उसी तरह सफ़ेद घोड़ा, घोड़ा कैसा है? सफ़ेद है, क्वालिटी कौन बता रहा है? सफ़ेद, सफ़ेद को क्या कहेंगे? इसमें सिफत कहेंगे। लेकिन यहाँ पर मौसूफ से भी क्वेश्चन आता है, जिसकी क्वालिटी बताया जाए उसको कहा जाता है मौसूफ। जैसे कि देखिए लाल फूल था, तो फूल की क्वालिटी ये लाल बता रहा था कि हाँ फूल कैसा है, लाल है, तो लाल को तो हम लोग बोल दिए इसमें सिफत, लेकिन किसकी क्वालिटी बताया जा रहा है, किसकी विशेषता बताया जा रहा है? फूल की विशेषता बताया जा रहा है, तो जिसकी विशेषता बताई जाए उसको कहते हैं हम लोग मौसूफ। तो यहाँ पर फूल हो जाएगा मौसूफ और लाल हो जाएगा इसमें सिफत। मैला कपड़ा, यहाँ पर कपड़ा की विशेषता बताया जा रहा है तो कपड़ा हो जाएगा मौसूफ और मैला हो जाएगा इसमें सिफत। खूबसूरत लड़की, यहाँ पर लड़की की विशेषता बताई जा रही है तो लड़की हो जाएगी मौसूफ जिसकी विशेषता बताई जा रही है, खूबसूरत हो जाएगा क्या? इसमें सिफत। उसी तरह नेक लड़का, इसमें नेक तो हो जाएगा इसमें सिफत जो कि क्वालिटी बता रहा है, लेकिन किसकी क्वालिटी बता रहा है? तो लड़का की क्वालिटी बता रहा है, तो लड़का हो जाएगा मौसूफ, जिसकी क्वालिटी बताई जाए, विशेषता बताई जाए, उसको कहा जाता है मौसूफ। सफ़ेद घोड़ा में बताइए मौसूफ कौन है? घोड़ा, और इसमें सिफत कौन है? सफ़ेद। इसी तरीके से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा, जैसे कि मैला कपड़ा, मैला कपड़ा में बताइए मौसूफ कौन है? ऑप्शन ए में दे देगा मैला, बी में दे देगा कपड़ा, सी में दे देगा कुछ, डी में दे देगा कुछ। ठीक है, आप लोग बताइए, आसानी से बता सकते हैं। मौसूफ और इसमें सिफत बहुत आसान होता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है हर्फ। हर्फ को इंग्लिश में कहा जाता है क्या? प्रीपोजिशन, यानी कि हर्फ जो अकेले रहने पर अपना मानी ना बताए, लेकिन किसी जुमले में जब जाकर जुड़ जाए तो अपना अर्थ बताने लगे, अपने मानी बताने लगे और जुमला को मुकम्मल कर दे, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग क्या? हर्फ, यानी कि प्रीपोजिशन। जैसे कि मैं, सिर्फ यहाँ पर मैं लिखा हुआ है तो आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है, सिर्फ अगर मैं मैं बोलूँ तो कुछ समझ में आ रहा है? नहीं आ रहा है। लेकिन अगर मैं इसी मैं को उठाकर एक जुमले में डाल दूँ, जैसे कि नदीम मस्जिद में है, तो मैं जो है ना ये ले जाकर इस जुमले में डाल दी, नदीम मस्जिद में है। तो अब देखिए में का अर्थ समझ में आने लगा ना, यानी कि में ये जो लफ्ज़ है ये जाकर जुमला को मुकम्मल कर दिया, पूरा कर दिया। अगर में हटा दिया जाए, सिर्फ बोला जाए नदीम मस्जिद है, तो कुछ समझ में आ रहा है? नहीं ना आ रहा है। यानी कि जुमला को मुकम्मल करने के लिए हर्फ यानी कि प्रीपोजिशन लगाना ज़रूरी होता है, तभी जुमला मुकम्मल होता है, समझ में आता है, जुमला का अर्थ समझ में आता है। ठीक है, तो नदीम मस्जिद में है, में लगाना ज़रूरी है, तो इसी वजह से में को क्या कहेंगे? हर्फ यानी कि प्रीपोजिशन। ठीक है, जो किसी जुमले को पूरा कर देता है, मुकम्मल कर देता है, अर्थ बताने लगता है। नदीम मस्जिद में है, इस सेंटेंस को पूरा करने के लिए में लगाना ज़रूरी है। उसी तरह से भी है, तुम वहाँ से किताब लेकर आओ, से हटा दिया जाए तो तुम वहाँ किताब लेकर आओ, समझ में नहीं आएगा, सेंटेंस का मतलब ही नहीं समझ में आएगा। तो ये इसी तरह के लफ्ज़ होते हैं जो कि अकेले रहते हैं तो इनका मतलब समझ में नहीं आता है, लेकिन जुमला को ये मुकम्मल कर देते हैं, जुमला का अर्थ इन्हीं से पूरा होता है। ठीक है, तो मैं, से, तक, लिए, पर वगैरह ये जितने भी लफ्ज़ हैं ये क्या कहलाएंगे? हर्फ यानी कि प्रीपोजिशन कहलाएंगे। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब चलिए मैं फिर से बोर्ड को मिटाती हूँ और अगले टॉपिक को लिखती हूँ। अभी बहुत सारे टॉपिक बचे हुए हैं और मैं फटाफट मैं आप लोगों को समझाती हूँ। ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक को समझ लेते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं फिर से बोर्ड पर लिख दी हूँ और आप लोग देखिए ये हर एक टॉपिक से क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पूछा जाता है। सबसे पहला टॉपिक है सेगा। सेगा किसे कहते हैं? बहुत ही आसान है, सेगा ज़मीर को ही कहा जाता है। ज़मीर यानी कि प्रोनाउन। अभी मैं आप लोग को बताई थी ना कुछ देर पहले कि जो नाउन के बदले में लफ्ज़ यूज़ होता है उसे ही क्या कहते हैं? प्रोनाउन, ज़मीर यानी कि प्रोनाउन सर्वनाम बोलिए हिंदी में और इंग्लिश में प्रोनाउन। तो जो नाम के बदले में लफ्ज़ यूज़ होता है उसी, उसी को क्या कहते हैं? इसमें ज़मीर कहते हैं। तो बस ज़मीर को ही सेगा कहा जाता है। जैसे कि मैं हूँ, मैं अपने नाम, मैं अपना नाम लेने के बजाय अपने नाम की जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ? मैं। तो ये लफ्ज़ क्या कहलाएगा? ज़मीर कहलाएगा। आप लोग का कुछ ना कुछ नाम है, लेकिन आप लोगों का नाम लेने के बजाय मैं आप लोग बोल रही हूँ, तो आप लोग क्या कहलाएगा? ज़मीर कहलाएगा। इसी तरह मैं, हम लोग, आप, आप लोग, वह, वह लोग, ठीक है, ये सभी लफ्ज़ जो है ना नाम के बदले में यूज़ होते हैं और इसी वजह से ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएंगे? ज़मीर कहलाएंगे या फिर सेगा कहलाएंगे। सेगा कहिएगा, सेगा। अब सेगा से क्वेश्चन पूछा जाता है, मुंदरजा ज़ैल में से वाहिद मुतकल्लिम की पहचान कीजिए, वाहिद हाजिर की पहचान कीजिए। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। मुंदरजा ज़ैल में से जमा गायब कौन सा है, और फिर या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, कोई भी एक सेंटेंस दे देगा और कहेगा कि बताइए इसमें कौन सा सेगा है, वाहिद मुतकल्लिम है कि जमा गायब है कि जमा मुतकल्लिम है कि जमा हाजिर है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर स्टूडेंट कंफ्यूज रह जाते हैं और इसी वजह से इसको मैं और विस्तार से आप लोगों को समझाना चाहती हूँ और आप लोग एकदम ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर एक परसेंट भी डाउट नहीं होना चाहिए। सिर्फ सेगा तो आप लोग समझ गए, नाम के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ होता है उसी को क्या कहते हैं, सेगा कहते हैं। मैं, हम लोग, आप, आप लोग, तुम, तुम लोग, वह, वह लोग, ठीक है, ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, सेगा कहलाएंगे। अब सेगा तीन प्रकार का होता है, सेगा मुतकल्लिम, सेगा हाजिर और सेगा गायब, यानी कि मुतकल्लिम, हाजिर, गायब। मुतकल्लिम को इंग्लिश में कहा जाता है फर्स्ट पर्सन, हाजिर को सेकंड पर्सन और गायब को थर्ड पर्सन। इंग्लिश में आप लोग पढ़े होंगे ना फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन, उसी तरह यहाँ पर उर्दू में भी है मुतकल्लिम, हाजिर, गायब। तो जो कहने वाले के लिए सेगा यूज़ होता है, बोलने वाला इंसान जो सेगा यूज़ करता है उसको कहते हैं हम लोग मुतकल्लिम। मैं अपना नाम लेने के बजाय कौन सा सेगा यूज़ कर रही हूँ, अपने आप को क्या बोल रही हूँ मैं, मैं बोल रही हूँ। तो मैं ये जो लफ्ज़ कहलाएगा ये क्या कहलाएगा, मुतकल्लिम कहलाएगा। मैं या फिर मैं हम लोग यूज़ कर सकती हूँ या फिर मैं कह सकती हूँ अपने आप को, तो मैं, हम लोग, ये सब क्या कहलाएगा, मुतकल्लिम कहलाएगा, जो बोलने के लिए सेगा यूज़ होता है। और हाजिर सेकंड पर्सन, यानी कि जो सुनने वाला व्यक्ति है, आप सभी लोग सुन रहे हैं तो आप लोगों का नाम तो कुछ और है ना, लेकिन आप लोगों के नाम के बदले में मैं कौन सा सेगा यूज़ कर रही हूँ, कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, आप लोग। तो ये आप लोग क्या कहलाएगा, हाजिर कहलाएगा। मतलब कि जो सेगा सुनने वालों के लिए इस्तेमाल हो, जो लफ्ज़ सुनने वालों के लिए इस्तेमाल हो, उसको कहते हैं हाजिर। ठीक है, आप, आप लोग, तुम, तुम लोग, ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, हाजिर कहलाएंगे। और उसी तरह थर्ड पर्सन गायब कहलाता है, यानी कि जिसके बारे में बात की जाए, जो व्यक्ति गायब हो, मौजूद ना हो, जिसके बारे में बात की जाए। जैसे कि मैं आप सभी लोगों से बोली कि वह लड़की बहुत खूबसूरत थी, तो जिस लड़की के बारे में बात मैं अभी बताई वो अभी यहाँ पर मौजूद नहीं है, ठीक है, लेकिन उसके बारे में बात हो रही है ना, और उस लड़की का कुछ ना कुछ नाम होगा, लेकिन लड़की के नाम लेने के बजाय मैं वह सेगा यूज़ कर रही हूँ, वह लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, तो वह ये जो लफ्ज़ है वो क्या कहलाएगा, गायब कहलाएगा, जो कि मैं किसके लिए इस्तेमाल कर रही हूँ, जो यहाँ पर मौजूद नहीं है, यानी कि जो मौजूद नहीं होता है, जिसके बारे में बात की जाती है, उसके लिए जो सेगा यूज़ किया जाता है उसको क्या कहते हैं, गायब कहते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा मुतकल्लिम, हाजिर और गायब क्या है। अब देखिए मुतकल्लिम को भी दो भागों में बांटा गया है, एक वाहिद मुतकल्लिम, एक जमा मुतकल्लिम। वाहिद मुतकल्लिम में हो जाएगा मैं, क्योंकि मैं अकेली हूँ ना, वाहिद आप लोग समझ गए हैं, कोई भी एक चीज़ वाहिद कहलाता है और एक से ज़्यादा अगर चीज़ हो गया तो वो जमा कहलाएगा। तो वाहिद मुतकल्लिम में मैं आ जाएगा क्योंकि मैं अकेली हूँ। अगर मैं अकेली हूँ और अपने नाम की जगह जो सेगा मैं यूज़ कर रही हूँ तो ये क्या कहलाएगा, वाहिद मुतकल्लिम। वाहिद मतलब अकेला और मुतकल्लिम यानी कि अगर बोलने वाला इंसान अकेला है, वाहिद है, तो वो जो मुतकल्लिम यूज़ करेगा वो क्या होगा, मैं होगा, यानी कि मैं यहाँ पर अकेली हूँ, वाहिद हूँ, और मैं अपने लिए जो सेगा यूज़ कर रही हूँ, अपने नाम के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ वो कौन सा है? वो है मैं, ठीक है। तो मैं क्या कहलाएगा? वाहिद मुतकल्लिम, क्योंकि मैं वाहिद हूँ और मुतकल्लिम हूँ, यानी कि अपने आप के लिए सेगा यूज़ कर रही हूँ, तो वाहिद मुतकल्लिम मैं हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक से ज़्यादा लोग हो गए, ढेर सारे लोग यहाँ पर आ गए और बातें करने लगे, बोलने लगे। तो अब यहाँ पर एक से ज़्यादा लोग को क्या कहते हैं? जमा कहते हैं। तो जमा मुतकल्लिम के लिए क्या यूज़ होगा? हम लोग, यानी कि जब एक से ज़्यादा लोग मिलकर बोलने लगे तो जो सेगा यूज़ होगा वो होगा हम लोग। हम लोगों की राय ये है, यानी कि इसे पता क्या चल रहा है कि एक से ज़्यादा लोग हैं, यानी कि जमा है, तो जमा मुतकल्लिम के लिए हम लोग यूज़ हो जाता है, ठीक है ना। तो वाहिद मुतकल्लिम मैं कहलाएगा, जमा मुतकल्लिम हम लोग कहलाएंगे। हम लोग से क्या पता चल रहा है? एक से ज़्यादा लोग हैं जो कि बोल रहे हैं। बोलने के लिए जो सेगा यूज़ किया जाता है, बोलने वाले इंसान के लिए जो सेगा यूज़ किया जाता है उसको कहते हैं मुतकल्लिम। लेकिन अगर बोलने वाला इंसान एक से ज़्यादा है तब हम लोग कहेंगे आप लोग। लेकिन अगर बोलने वाला इंसान अकेला है तो मैं सेगा यूज़ करेगा, लेकिन बोलने वाला इंसान एक से ज़्यादा है यानी कि जमा है तो फिर हम लोग यूज़ किया जाएगा, ठीक है ना। उसी तरह हाजिर जो सुनने वाले के लिए इस्तेमाल हो, अगर हमारे सामने सिर्फ एक व्यक्ति सुनने वाला रहता, कोई एक इंसान रहता जो हमारी बात को सुनता, तो मैं उसके लिए जो सेगा यूज़ करती वो कहती, वो मैं तुम यूज़ करती, तुम या फिर आप यूज़ करती। मान लीजिए यहाँ पर कोई व्यक्ति आकर खड़ा हो गया और उससे मैं बात करने लगी, वो अकेला है, तो उसके लिए जो मैं सेगा यूज़ करूँगी, यानी कि उसके नाम के जगह पर जो लफ्ज़ यूज़ करूँगी वो या तो तुम यूज़ करूँगी, नहीं तो आप यूज़ करूँगी। समझ में आ रहा है आपको, या फिर तुमको समझ में आ रहा है? ठीक है, इस तरह मैं पूछूंगी ना, तुम या फिर आप यूज़ करूँगी। तो अगर हम सामने जो हाजिर है, यानी कि जो व्यक्ति सामने खड़ा है, अगर वो वाहिद है, अकेला है, तो उसके लिए जो सेगा यूज़ होगा वो क्या है? तुम या फिर आप। लेकिन अगर मेरी बात को सुनने के लिए यहाँ पर ढेर सारे लोग आ गए, इकट्ठा हो गए हमारे सामने, तो अब एक आदमी तो नहीं है, एक से ज़्यादा लोग हो गए, यानी कि जमा हो गए, तो अब जमा यानी कि ढेर सारे लोग हो गए और उनके लिए जो मैं सेगा यूज़ करूँगी, जो लफ्ज़ यूज़ करूँगी, वो क्या होगा? तुम लोग होगा या फिर आप लोग होगा। कि आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है ना, या फिर तुम लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है ना, यानी कि नाम के बदले में कौन सा लफ्ज़ यूज़ करूँगी? आप लोग या फिर तुम लोग, क्योंकि एक से ज़्यादा लोग हैं हमारे सामने, तो एक से ज़्यादा लोग आ जाएंगे यानी कि जमा हो जाएगा, तो फिर उसके लिए कौन सा सेगा यूज़ होगा? तुम लोग या फिर आप लोग। लेकिन हमारे सामने अगर एक व्यक्ति खड़ा है और वो हमारी बात को सुन रहा है, तो उसके लिए मैं जो सेगा यूज़ करूँगी वो होगा तुम या फिर आप। और जब जमा हो गया तो जमा हाजिर हो जाएगा, यानी कि तुम लोग मैं यूज़ करूँगी या फिर आप लोग यूज़ करूँगी, ठीक है। उसी तरह गायब में भी समझ लीजिए, जिसके बारे में बात की जाए उसके लिए जो सेगा यूज़ किया जाता है उसको हम लोग गायब कहते हैं। अब जिसके बारे में बात की जा रही है, अगर वो अकेला आदमी है, यानी कि एक अकेले इंसान की बात की जा रही है, तो उसके लिए जो सेगा यूज़ होगा वो क्या होगा? वह। जैसे कि वह एक खूबसूरत लड़की थी, यानी कि इससे जाहिर क्या हो रहा है कि लड़की एक ही थी, वाहिद थी, तो वहाँ पर हम लोग वाहिद के लिए वो, वो गायब है, यानी कि वो उस वो लड़की यहाँ पर नहीं है, उसके बारे में बात की जा रही है, यानी कि वो गायब है, और उसके बाद से वाहिद है, यानी कि अकेली है, अकेली लड़की के बारे में बात की जा रही है कि वो लड़की बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। तो सेगा कौन सा यूज़ किया जा रहा है, वह। तो वाहिद गायब के लिए हम लोग वाहिद गायब के लिए कौन सा सेगा यूज़ करते हैं, वह यूज़ करते हैं। मतलब जिसके बारे में बात की जाए, अगर वो वाहिद है, अकेला है, तो उसके लिए हम लोग वह यूज़ करेंगे। लेकिन जिसके बारे में बात की जा रही है वो एक से ज़्यादा लोग हैं, तो तब क्या कहेंगे, वहाँ पर सेगा कौन सा यूज़ करेंगे, कौन सा लफ्ज़ यूज़ करेंगे, वह लोग यूज़ करेंगे कि वो लोग बहुत बदतमीज़ थे, वह लोग बहुत बदतमीज़ थे। इससे जाहिर क्या हो रहा है कि वह लोग जिसके बारे में बात की जा रही है वो एक से ज़्यादा लोग थे, यानी कि जमा थे, ठीक है। जमा गायब के लिए वह लोग यूज़ किया जाता है। मैं उन लोगों का नाम नहीं ले रही हूँ, नाम के बदले में कौन सा सेगा यूज़ कर रही हूँ, तो वह लोग, ठीक है ना। तो ये कहलाता है जमा गायब, वह कहलाता है वाहिद गायब। तुम लोग या फिर आप लोग हो जाएगा जमा हाजिर, क्योंकि एक से ज़्यादा लोग हैं जो कि हाजिर हैं, हमारी बात को सुन रहे हैं, तो उनके लिए जो सेगा यूज़ किया जाएगा वो होगा तुम लोग या फिर आप लोग। उसी तरह तुम या फिर आप क्या कहलाएगा, वाहिद हाजिर कहलाएगा। अगर वाहिद इंसान है, यानी कि एक अकेला इंसान है जो हमारी बात को सुन रहा है, तो उसके लिए जो सेगा यूज़ होगा वो होगा तुम या फिर आप। हम लोग, ये क्या कहलाएगा, जमा मुतकल्लिम कहलाएगा, क्योंकि एक साथ ढेर सारे लोग हैं जो कि बोलते हैं, तो उसके लिए सेगा यूज़ होता है हम लोग। और मैं, ये वाहिद मुतकल्लिम कहलाएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर अकेली हूँ, अकेले बोल रही हूँ, तो जो सेगा अपने आप के लिए यूज़ करूँगी वो होगा मैं। I hope आप लोगों को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइए कि हाँ मुझे सेगा ये जो टॉपिक है ना समझ में आ गया है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, तभी मुझे भी संतुष्टि मिलेगी कि हाँ आप लोगों को समझ में आया है। अगले टॉपिक को देखते हैं। देखिए ढेर सारा मैं यहाँ पर लिख दी हूँ और ये हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। समझिए, फ़ेल लाजिम किसे कहते हैं। फ़ेल लाजिम उस तरह के फ़ेल, उस तरह की क्रिया को कहते हैं, उस तरह के काम को कहते हैं जो सिर्फ फाइल यानी कि सब्जेक्ट को चाहे। जैसे कि मैं बोल दी दौड़ा, तो आप लोग क्वेश्चन उठाएंगे ना कि कौन दौड़ा। मैं सिर्फ बोली दौड़ा तो क्वेश्चन उठेगा अपने आप से कि कौन दौड़ा, यानी कि ये जो दौड़ा, ये जो फेल है, ये जो काम है, ये सिर्फ फाइल को चाह रहा है, फाइल को ढूंढ रहा है, यानी कि काम करने वाले इंसान को ढूंढ रहा है कि कौन दौड़ा। मैं बोल दी नदीम दौड़ा, तो सेंटेंस पूरा हो गया। उसी तरह हंसा, तो कौन हंसा, सवाल आएगा ना, कौन हंसा, तो सलीमा हंसी, सेंटेंस पूरा हो गया। तो ये जो दोनों फेल है ये फाइल को चाह रहे हैं, यानी कि फाइल को ढूंढ रहे हैं, काम करने वाले इंसान को ढूंढ रहे हैं कि आखिर कौन हंसा, कौन दौड़ा। तो इस तरह के फेल को क्या कहते हैं, फेल लाजिम कहते हैं, याद रखिएगा। गिरा, तो कौन गिरा, तो घोड़ा गिर गया, या फिर कुछ भी गिर गया, बैग गिर गया, ग्लास गिर गया, कुछ भी गिर गया, मतलब ये फाइल को चाह रहा है कि आखिर कौन गिरा, ठीक है। सोया, कौन सोया, गया, कौन गया, फाइल को चाह रहा है ना, तो इस तरह के फेल को क्या कहते हैं, फेल लाजिम कहते हैं, जो कि सिर्फ फाइल यानी कि सब्जेक्ट, काम करने वाले इंसान को ढूंढता है, ठीक। ये हो गया वगैरह वगैरह, बहुत सारे लफ्ज़ आप लोगों को, बहुत सारे फेल मिलेंगे जो कि फाइल को चाहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है फेल नहीं। फेल नहीं, ध्यान से देख लीजिए, इस तरह से लिखा जाता है फेल नहीं। उस तरह के फेल, उस तरह के काम को कहते हैं जिस काम को करने के लिए मना किया जाए, जिस काम को न करने के लिए हुक्म दिया जाए, उस फेल को कहते हैं फेल नहीं। जैसे कि वहाँ मत जाओ, हुक्म दिया जा रहा है कि वहाँ मत जाओ, ऑर्डर दिया जा रहा है ना, वहाँ मत जाओ, या फिर यहाँ मत पढ़ो, तुम मत आओ, तुम मुझसे बात मत करो, तो ये सभी फेल क्या कहलाएंगे, फेल नहीं कहलाएंगे, क्योंकि इसमें हुक्म दिया जा रहा है काम को नहीं करने के लिए, तो इसको कहेंगे फेल नहीं। लेकिन वहीं पर एक फेल होता है फेल मनफी, जिसमें सिर्फ काम करने की मनाही हो, उस तरह के फेल को कहते हैं फेल मनफी। देखिए दोनों में थोड़ा सा का अंतर है, इसमें हुक्म दिया जाता है, फेल नहीं उस तरह के फेल को कहते हैं जिसमें काम को ना करने के लिए हुक्म दिया जाए, और फेल मनफी उस तरह के फेल को कहते हैं जिसमें सिर्फ काम को ना करने की चर्चा की गई हो, यानी कि सिर्फ काम की मनाही की गई हो। जैसे कि हामिद पटना से नहीं आया, इससे जाहिर क्या हो रहा है कि काम नहीं हुआ, जिससे, जिस फेल से जाहिर हो जाए कि वो फेल यानी कि वो काम नहीं हुआ है, उस तरह के फेल को क्या कहेंगे, फेल मनफी। लेकिन फेल नहीं में हुक्म होता है, मना किया जाता है, डायरेक्ट ऑर्डर दिया जाता है कि नहीं करो ये काम, उस तरह के फेल को फेल नहीं। और फेल मनफी में सिर्फ चर्चा होता है कि ये काम नहीं हुआ है, उसको कहते हैं फेल मनफी। याद रखिएगा, थोड़ा सा का अंतर है। मुंतज़िर स्कूल नहीं गया, पता चल रहा है कि काम नहीं हुआ, फेल यानी कि क्रिया जो है वो नहीं, स्कूल नहीं गया, तो इस तरह के फेल को कहेंगे फेल मनफी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फेल मारूफ और फेल मजहूल किसे कहते हैं? फेल मारूफ उस तरह के फेल को कहते हैं जिसका फ़ाइल मालूम होता है, यानी कि काम करने वाला इंसान कौन है ये पता रहता है, उस तरह के फेल को कहते हैं फेल मारूफ। जैसे कि नदीम ने ख़त लिखा, ख़त लिखा किसने लिखा, तो नदीम ने लिखा, यानी कि फ़ाइल, काम करने वाला इंसान पता है, ख़त किसने लिखा है ये पता है। तो इस तरह के फेल जिसका फ़ाइल यानी कि काम करने वाला इंसान पता हो, सब्जेक्ट पता हो, उस तरह के फेल को कहते हैं फेल मारूफ। जमीला ने कलम चुरा लिया, तो कलम चुराने का काम किसने किया, जमीला ने किया, यानी कि फ़ाइल, काम करने वाला इंसान, सब्जेक्ट पता है, तो इस तरह के फेल को कहेंगे फेल मारूफ। लेकिन फेल मजहूल इसका जस्ट अपोजिट होता है, जिस फेल का फ़ाइल मालूम ही ना हो, यानी कि काम करने वाला इंसान पता ही नहीं है कौन है, सब्जेक्ट पता ही नहीं है, तो उस तरह के फ़ेल को कहेंगे फ़ेल मजहूल। जैसे कि ख़त लिखा गया, ख़त लिखा गया, अब ख़त किसने लिखा ये नहीं पता है, यानी कि फ़ाइल नहीं पता है, काम करने वाला इंसान कौन है ये नहीं पता है, तो इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे, फ़ेल मजहूल कहेंगे। कलम चोरी हो गया, तो कलम चोरी हो गया ठीक है, लेकिन किसने चोरी किया, फ़ाइल नहीं पता है, सब्जेक्ट नहीं पता है, तो इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे, फ़ेल मजहूल वगैरह वगैरह। ढेर सारे आप लोग को सेंटेंस मिल जाएंगे जिसमें फ़ाइल नहीं पता रहता है, मतलब वैसा फ़ेल जिसका फ़ाइल ना पता उसको कहेंगे फ़ेल मजहूल। आगे बढ़ते हैं, एक होता है फ़ेल मुफरद और एक होता है फ़ेल मुरक्कब। फ़ेल मुफरद उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिसमें सिर्फ एक लफ्ज़ हो, एक वर्ड हो। जैसे कि सोना, ये एक वर्ड है, एक लफ्ज़ है ना। बैठना, सोना, बैठना, देखना, ये सब फ़ेल है ना, यानी कि काम है ना। सोना भी एक काम है, बैठना भी एक काम है, यानी कि क्रिया है। तो सोना ये एक लफ्ज़ है, सोना। उसी तरह बैठना ये भी एक लफ्ज़ है, देखना इसमें भी एक लफ्ज़ है, जाना, खाना, ये सब एक एक लफ्ज़ वाला फ़ेल है। लेकिन फ़ेल मुरक्कब उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिसमें दो लफ्ज़ हो, जैसे कि उठा लेना, इसमें दो लफ्ज़ है, एक उठा और दूसरा है लेना, इसमें दो लफ्ज़ दिख रहा है ना, उठा और लेना, तो दो लफ्ज़ वाले फ़ेल को कहते हैं फ़ेल मुरक्कब। और जिस फ़ेल में सिर्फ एक ही लफ्ज़ हो उसको कहते हैं फ़ेल मुफरद। ठीक है, तो फ़ेल मुफरद हो गया सोना, बैठना, देखना, जाना, खाना, जिसमें सिर्फ एक एक लफ्ज़ है। लेकिन फ़ेल मुरक्कब हो गया उठा लेना, इसमें दो लफ्ज़ है, उठा और लेना, तो उठा लेना फ़ेल मुरक्कब कहलाएगा। निकाल देना, इसमें दो लफ्ज़ है, निकाल और देना, दो लफ्ज़ है ना ये, तो इसको क्या कहेंगे, फ़ेल मुरक्कब कहेंगे। पकड़ लेना, इसमें दो लफ्ज़ है, पकड़ और लेना, तो इसको कहेंगे फ़ेल मुरक्कब। गाली देना, इसमें दो लफ्ज़ हैं, गाली और देना, तो इसको क्या कहेंगे, फ़ेल मुर फ़ेल मुरक्कब कहेंगे। रिश्वत लेना, चोरी करना, ये सब क्या कहलाएगा, फ़ेल मुरक्कब कहलाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक है ये बहुत आसान है, फ़ेल अम्र। फ़ेल अम्र उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिसमें किसी काम को करने का हुक्म दिया जाए। जिसमें किसी काम को कर ना करने का हुक्म दिया जाए उसको कहते हैं फ़ेल नहीं। जैसे कि वहाँ मत जाओ, यहाँ मत पढ़ो, तुम मुझसे बात मत करो, तो जिसमें काम को ना करने का हुक्म हो उसे कहते हैं फ़ेल नहीं। लेकिन जिसमें किसी काम को करने का हुक्म हो, किसी काम को करने का ऑर्डर दिया जाए, उस फ़ेल को क्या कहते हैं, फ़ेल अमर कहते हैं। जैसे कि बैठ जाओ, चाय पी लो, पानी लाओ, तो इस तरह के फ़ेल क्या कहलाएंगे, फ़ेल अम्र कहलाएंगे, जिसमें ऑर्डर दिया जाता हो, हुक्म दिया जाता हो किसी काम को करने के लिए। ठीक है, तो ये टॉपिक समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं ज़रा, अगला टॉपिक है इसमें हालिया किसे कहते हैं। इसमें हालिया उस तरह के इस्म को कहते हैं जिस इस्म का हाल हमें पता चले। जैसे कि वसीम ने कमरान को पढ़ते हुए देखा, इसमें कमरान को पढ़ते हुए देखा यानी कि कमरान का हाल पता चल जा रहा है कि कमरान क्या कर रहा था, तो पढ़ रहा था, पढ़ते हुए देखा, तो इसी को क्या कहते हैं, इसमें हालिया कहते हैं। नसीम हंसता हुआ आया, नसीम का हाल पता चल रहा है कि वो क्या करता हुआ आया, नसीम हंसता हुआ आया, ठीक है, तो इसके नाम से ही क्लियर है, इस्म हालिया जिसमें हाल पता चले इस्म का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैं बोल रही हूँ, नेक्स्ट टॉपिक है सवालिया जुमला। जुमला तो आप लोग जानते हैं सेंटेंस, और जिस जुमले से सवाल किया जाए उस जुमले को कहा जाता है सवालिया जुमला। जैसे कि तुम कहाँ जा रहे हो, सवाल पूछा जा रहा है ना, तुम कहाँ जा रहे हो, यानी कि इस सेंटेंस से सवाल उठ रहा है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो इसको क्या कहेंगे, सवालिया जुमला कहेंगे। आप कैसे हैं, मैं यह काम क्यों करूं, मैं वहाँ क्यों जाऊँ, जिस सेंटेंस, जिस जुमले से सवाल ज़ाहिर हो उसको कहते हैं हम लोग सवालिया जुमला। बहुत ज़्यादा आसान है। आगे बढ़ते हैं, खबरिया जुमला उस तरह के जुमले को कहते हैं जिससे खबर मिले। नाम से ही क्लियर है, खबरिया यानी कि जिस जिस जुमले से खबर मिले। जैसे कि सलीमा जो है अमेरिका चली गई, सलीमा अमेरिका चली गई, खबर मिल रहा है ना, तो इसको क्या कहेंगे, खबरिया जुमला कहेंगे। नदीम का ख़त आया है, खबर मिल रहा है, न्यूज़ मिल रहा है, तो इस तरह के जुमले को खबरिया जुमला कहा जाता है। नेक्स्ट है अमरिया जुमला। अमरिया जुमला उसको कहते हैं जिस जुमले में किसी काम, मतलब जिस जुमले में हुक्म हो किसी काम को करने का, जैसे कि एक गिलास पानी लाओ, इधर आओ, चुप रहो, सो जाओ वगैरह वगैरह। जिस जुमले में हुक्म ज़ाहिर हो, ऑर्डर ज़ाहिर हो, उस तरह के जुमले को कहते हैं अमरिया जुमला। ठीक है, उसी तरह है इंशाइया जुमला, जिस जुमले से सच और झूठ कहा ना जा सके उस जुमले को कहते हैं इंशाइया जुमला। जैसे कि काश वह आता, आप इस जुमले को ना सच कह सकते हैं ना झूठ कह सकते हैं। काश वह आता, इससे सच और झूठ जाहिर ही नहीं हो रहा है, तो इस जुमले को क्या कहेंगे, इंशाइया जुमला। अगर मैं यहाँ पर ये बोलती कि मैं कल पटना जाऊँगी, तो इसमें सच और झूठ दोनों की पॉसिबिलिटी दिख रही है। हो सकता है कि मैं सिर्फ आप लोगों से बोल रही हूँ मैं कल पटना जाऊँ ही ना, यानी कि सच भी हो सकता है झूठ भी हो सकता है। तो जिस जुमले में सच और झूठ दिखाई दे, सच और झूठ कहा जा सके, उसको तो इंशाइया जुमला कह ही नहीं सकते हैं। जिस जुमले से सच और झूठ पता ही ना चले उस तरह के जुमले को कहते हैं इंशाइया जुमला की काश वह आता, इसमें सच और झूठ आप कह नहीं सकते हैं। ठीक है, नमाज पढ़ो, इसमें भी सच और झूठ नहीं कहा जा सकता है, तो इसको क्या कहेंगे, इंशाइया जुमला। इस तरह के बहुत सारे जुमले मिल जाएंगे आप लोगों को जो इंशाइया जुमला कहलाते हैं। नेक्स्ट है मुस्बत जुमला। मुस्बत जुमला उस तरह के जुमले को कहते हैं जिसमें किसी काम का होना या फिर करना ज़ाहिर हो। जैसे कि सलीमा पढ़ रही है, पता चल रहा है इस जुमले से कि कोई काम हो रहा है, यानी कि पढ़ने का काम हो रहा है। महमूद ने झूला तोड़ दिया, यानी कि काम जो है तोड़ने का काम हुआ है, मतलब काम करना या फिर होना ज़ाहिर हो जिस जुमले से, उसको कहेंगे मुस्बत जुमला। बस हो गया ख़त्म। और उसके बाद से ये तीन टॉपिक मैं लिख दी हूँ, हमद, नात और मुनक़बत किसके किसे कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। देखिए, हमद उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की गई हो, उस तरह की कविता को, उस तरह के नज़्म को क्या कहते हैं, हमद कहते हैं। और नात उस नज़्म को कहते हैं, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की गई हो, तो उस तरह की कविता, उस तरह के नज़्म को क्या कहेंगे? नात कहेंगे। और मुनक़बत भी, ये भी नज़्म ही की तरह लिखा जाता है, यानी कि कविता की तरह ही लिखा जाता है, लेकिन इस तरह के नज़्म में बुज़ुर्गान दीन और औलियाए अल्लाह, यानी कि अल्लाह के औलिया, सहाबा वगैरह की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है, तो उसको कहते हैं मुनक़बत। तो I hope आप लोगों को हमद, नात और मुनक़बत में डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि तीनों में डिफरेंस अंतर क्या है, ठीक है। अब कुछ और टॉपिक बचा हुआ है जो कि मैं चाहती हूँ कि वो भी आप लोगों को पढ़ा दूँ, ताकि उससे भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप लोग छोड़ करना है। तो फटाफट यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर मैं आगे बोर्ड को लिख बोर्ड को मिटाकर लिखती हूँ। लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग ज़रा उर्दू शायरी के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को समझ लेते हैं, क्योंकि उर्दू शायरी से भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि उर्दू शायरी भी Urdu qawaid यानी कि Urdu grammar के अंतर्गत आता है। मैं स्टार्टिंग में आप लोगों को Urdu qawaid के पांच हिस्से पढ़ाई थी, स्टार्टिंग में ही बताई थी कि Urdu qawaid के पांच हिस्से, इल्म हिज्जा, इल्म सर्फ, इल्म नौ, इल्म बयान और इल्म उरूज़। इल्म हिज्जा के अंतर्गत हम लोग सिर्फ हर्फ के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि लेटर के बारे में पढ़ते हैं। इल्म सर्फ के अंतर्गत हम लोग सिर्फ लफ्ज़ के बारे में पढ़ते हैं। इल्म नौ के अंतर्गत हम लोग सिर्फ जुमले के बारे में पढ़ते हैं। और इल्म बयान के अंतर्गत हम लोग लफ्ज़ और जुमले दोनों के बारे में पढ़ते हैं। और इल्म उरूज़ के अंतर्गत हम लोग सिर्फ शेर व शायरी के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है ना। शेर व शायरी के अरकान वगैरह इल्म उरूज़ के अंतर्गत पढ़ा जाता है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि Urdu qawaid के अंतर्गत उर्दू शायरी आती है। तो उर्दू शायरी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, जिसे समझना और जानना आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। अगर आप लोग को ये टॉपिक नहीं पता है तो समझिए कि आप लोग उर्दू शायरी समझ ही नहीं सकते हैं, ठीक है ना। इसके बिना आप लोग का काम नहीं चलने वाला है। हो सकता है कि आप आगे चलकर मतलब बड़े लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी करें तो बेसिक आप लोग का मजबूत होना चाहिए। तो समझिए यहाँ पर सबसे पहला छोटा सा टॉपिक है मिसरा किसे कहते हैं। देखिए यहाँ पर मैं गज़ल लिख दी हूँ और ये गज़ल आप लोग देख सकते हैं दो दो चार एक पाँच लाइन का है, ठीक है ना। पहले लाइन को पढ़िए। पहले लाइन में लिखा है कि इस फूल से चेहरे को जो कोई याद करेगा, हर आन में सौ सौ चमन ईजाद करेगा। पहले लाइन को जो है ना दो हिस्सों में बांट दिया गया है, दो जुमलों में आप यूँ कह सकते हैं बांट दिया गया है। ये पहला वाला जो लाइन है ना, पहला वाला सतर, इसको सतर कहा जाएगा। पहला ये वाला जो ये सतर है ना, इसी को कहा जाता है क्या, मिसरा। उसी तरह ये पहले लाइन का दूसरा मिसरा हो गया। मतलब कि ये जो पहले लाइन को दो भागों में बांटा गया है, दो हिस्सों में बांट दिया गया है, दो जुमलों में बांट दिया गया है, तो ये पहला वाला जुमला, पहला वाला हिस्सा या फिर पहला वाला सतर पहला मिसरा कहलाएगा। इसी को कहा, क्या कहा जाता है, मिसरा कहा जाता है। तो इस लाइन का ये हो गया पहला मिसरा और ये हो गया दूसरा मिसरा। उसी तरह दूसरे लाइन में चले आइए, इस लाइन में पहला मिसरा ये हो गया, ठीक है, और दूसरा मिसरा ये हो गया, ठीक है ना। उसी तरह तीसरे लाइन को भी दो भागों में बांटा गया है, तो ये हो गया पहला मिसरा, ये हो गया दूसरा मिसरा। इसी को क्या कहते हैं, मिसरा कहते हैं। ये पहला मिसरा, ये दूसरा मिसरा, ये तीसरा मिसरा, ये चौथा मिसरा। बताइए टोटल इस गज़ल में कितने मिसरे हैं? तो टोटल दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस मिसरे हैं, ठीक है ना। टोटल दस मिसरे हैं।
I hope आप लोगों को मिसरा समझ में आ गया होगा, टिक लगा दे रही हूँ। अब आगे बढ़ते हैं, शेर समझते हैं। देखिए दो मिसरा मिलकर एक शेर बनता है, ठीक है। शेर किसे कहते हैं? जिसमें सिर्फ और सिर्फ दो मिसरा हो। तो देखिए यहाँ पर पहले लाइन में दो मिसरा आप लोगों को दिख रहा होगा ना, ये हो गया पहला मिसरा, ये हो गया दूसरा मिसरा। तो ये दोनों मिसरों को एक साथ इकट्ठे में आप लोग क्या कहेंगे? शेर कहेंगे। ये वाला शेर, ये वाला शेर मत समझ लीजिएगा, जो ये वाला शेर रहता है ना, इस शेर का मतलब होता है जंगली जानवर, जो लायन आप लोग देखे होंगे जंगलों का राजा शेर। तो ये वाला शेर नहीं है बल्कि ये आयन वाला शेर है, ठीक है। तो दो मिसरे मिलकर एक शेर बनते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहले लाइन में दो मिसरे दिख रहे हैं ना, तो इसको क्या कहेंगे? पहला शेर कहेंगे। देखिए इस पूरे गज़ल में, इस पूरे गज़ल में टोटल कितने मिसरे हैं? तो दस मिसरे हैं, दस मिसरे हैं ना। और ये जो पहला लाइन है, पहले लाइन में दो मिसरे, दो मिसरों को एक साथ क्या कहेंगे? एक शेर कहेंगे। तो ये हो गया पहला शेर, इस गज़ल का पहला शेर, ये वाला दो मिसरे मिलकर एक शेर बन गया ना, तो इसको कहेंगे पहला शेर। उसी तरह दूसरे लाइन में चले आइए, यहाँ पर भी दो मिसरे हैं, यानी कि इस गज़ल का ये दोनों एक साथ क्या कहलाएगा? दूसरा शेर कहलाएगा, यानी कि ये हो गया इस गज़ल का दूसरा शेर। उसी तरह तीसरे लाइन में भी दो मिसरे आप लोगों को दिख रहे हैं, तो इन दोनों मिसरों को एक साथ कह, क्या कहेंगे? शेर कहेंगे। तो ये हो गया तीसरा शेर। उसी तरह ये हो गया चौथा शेर, उसी तरह ये हो गया पांचवा शेर, यानी कि यहाँ पर टोटल इस गज़ल में पांच शेर है। शेर का जमा होता है अशार, ये भी याद रखिएगा। तो यहाँ पर टोटल पांच अशार है इस गज़ल में। तो मिसरा और शेर समझ गए। अब समझते हैं हम लोग रदीफ़ किसे कहते हैं। ये गज़ल आप लोगों को दिख रहा है ना, ये हो गया पहला शेर। पहले शेर के सबसे आखिर में चले जाइए, लास्ट में, लास्ट में आ, बार बार आने वाले लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग रदीफ़। जैसे कि देखिए, इस फूल से चेहरे को जो कोई याद करेगा, लास्ट में क्या रहे? करेगा। उसी तरह हर आन में सौ सौ चमन ईजाद करेगा, लास्ट में क्या रहे? करेगा। यहाँ पर भी करेगा, यहाँ पर भी करेगा। उसी तरह दूसरे शेर का ये पहला मिसरा है, जिस बैत में तारीफ़ लिखूं उसकी भौं की, यहाँ पर करेगा नहीं है लेकिन दूसरे वाले मिसरे में, इस दूसरे शेर के दूसरे वाले मिसरे में है, अलबत्ता हलाली भी उसे साद करेगा, लास्ट में करेगा है। उसी तरह तीसरे शेर के पहले वाले मिसरे में नहीं बल्कि दूसरे वाले मिसरे में, मिसरे के लास्ट में क्या है? करेगा। उसी तरह चौथे शेर के दूसरे वाले मिसरे के लास्ट में करेगा। उसी तरह लास्ट जो आखिरी शेर है, पांचवा शेर, इसके पहले वाले में नहीं बल्कि उसी तरह दूसरे वाले मिसरे के आखिर में क्या है? करेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि आखिर में एक लफ्ज़ बार बार रिपीट हो रहा है, करेगा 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 करेगा। तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग? रदीफ़ कहते हैं, ठीक है। तो इस गज़ल का रदीफ़ क्या है? करेगा, ठीक है। अब समझिए काफिया किसे कहते हैं। रदीफ़ के ठीक एक कदम पहले चले आइए, यहाँ पर रदीफ़ है ना, इसके ठीक एक कदम पीछे चले आइए, क्या है? याद। उसी तरह यहाँ पर रदीफ़ है ना, करेगा, इसके ठीक एक कदम पीछे चले आइए, क्या है? ईजाद। तो यहाँ पर है याद, यहाँ पर है ईजाद। उसी तरह यहाँ पर रदीफ़ है, यहाँ पर तो रदीफ़ नहीं है, दूसरे वाले मिसरे में रदीफ़ है, तो जहाँ पर रदीफ़ है उसके ठीक एक कदम पीछे चले आना है, साद। देखिए ये रदीफ़ के पहले क्या है? साद। तो याद, ईजाद, साद, उसी तरह यहाँ पर भी है रदीफ़, इसके एक कदम पहले चले आइए, फिर याद है, उसके बाद से यहाँ पर शाद है और फिर यहाँ पर भी शाद है। तो आप लोग देख सकते हैं रदीफ़ के जब हम लोग ठीक एक कदम पीछे चले आ रहे हैं तो जो लफ्ज़ हमें मिल रहा है वो याद, इजाद, साद, याद, शाद, शाद है। यानी कि ये एक ऐसे लफ्ज़ है ना जिनका प्रोनाउंसिएशन सेम है, प्रोनाउंसिएशन यानी कि उच्चारण समान है, बिल्कुल एक जैसे मतलब ये प्रोनाउंस हो रहे हैं। आप खुद पढ़ कर देखिए, याद, इजाद, साद, याद, शाद, शाद, मतलब प्रोनाउंसिएशन जो उच्चारण है, तलफ़्फ़ुज़, वो बिल्कुल सेम है, कोई अंतर नहीं है। तो वही मैं बताना चाह रही हूँ कि रदीफ़ के पहले वो लफ्ज़ जिनका प्रोनाउंसिएशन, तलफ़्फ़ुज़ बिल्कुल समान होता है, बिल्कुल सेम होता है, उसको कहते हैं हम लोग क्या, काफ़िया। तो इस गज़ल में काफ़िया कौन कौन है? याद है, इजाद है, साद है, याद है, शाद है और ये शाद है, ठीक है। यानी कि इस गज़ल में ये सभी क्या कहलाएंगे? काफ़िया कहलाएंगे, जो रदीफ़ के ठीक एक कदम पीछे जाने पर हमें मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर रदीफ़ और काफ़िया भी समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं कि मतला किसे कहते हैं। मतला गज़ल का सबसे पहला शेर जिसके दोनों मिसरे में रदीफ़ और काफ़िया हो उसको कहेंगे मतला। याद रखिएगा, गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरों में, दोनों मिसरे में रदीफ़ और काफ़िया होना चाहिए। तो देखिए इस गज़ल का पहला शेर ये है, पहले शेर के दोनों मिसरे में क्या रदीफ़ और काफ़िया है? तो बेशक है। पहला ये शेर है ना, इसके पहले वाले मिसरे में रदीफ़ दिख रहा है, दूसरे वाले मिसरे में भी रदीफ़ है, और देखिए काफ़िया है तो हाँ है, काफ़िया है, याद और इजाद, यानी कि प्रोनाउंसिएशन दोनों का सेम है, यानी कि काफ़िया है। तो पहले शेर के दोनों मिसरे में रदीफ़ और काफ़िया है, तो हम इसको क्या कहेंगे? मतला कहेंगे। क्या कहेंगे? मतला कहेंगे। तो पहला शेर जिसके दोनों मिसरों में रदीफ़ और काफ़िया हो उसको क्या कहा जाता है? मतला कहा जाता है। तो इस गज़ल का मतला ये हो गया पहला शेर, ठीक है, जिसके दोनों मिसरे में रदीफ़ काफ़िया है। अब समझिए मक्ता किसे कहते हैं। मक्ता गज़ल या फिर कसीदे का आखिरी शेर जिसमें शायर हज़रात अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं। देखिए इस गज़ल का आखिरी शेर ये है और इसमें देखिए क्या तखल्लुस यूज किया गया है, क्या तखल्लुस इस्तेमाल किया गया है। तो देख सकते हैं, जलता है सिराज आतिश हिजरा में सनम की, सिराज तखल्लुस दिख रहा है। तखल्लुस आप लोग जानते हैं, शायर जो होते हैं शेर व शायरी के लास्ट लाइन में यानी कि मक्ते में ही अपना एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं, जिससे पता चलता है कि वो जो शेर व शायरी है किसके द्वारा लिखी गई है, तो उसी को क्या कहते हैं? तखल्लुस कहते हैं। तो यहाँ पर ये लास्ट लाइन है और यहाँ पर आप लोग को सिराज दिख रहा है। ये सिराज क्या है? तखल्लुस है। किसका तखल्लुस है? तो सिराज औरंगाबादी का तखल्लुस है। यानी कि सिराज इस तखल्लुस को देखकर ये हमें समझ में आ गया ना कि ये पूरा गज़ल किसके द्वारा लिखा गया है, तो सिराज औरंगाबादी द्वारा लिखा गया है। तो वही मैं बताना चाहती हूँ कि गज़ल का आखिरी शेर आखिरी शेर, सबसे लास्ट वाला शेर, जिसमें शायर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे, एक ख़ास नाम इस्तेमाल करे, उसी शेर को कहते हैं हम लोग मक्ता। तो जलता है सिराज आतिश हिजरा में सनम की, किस दिन दिल गमगीन को मेरे तू शाद करेगा। ये आखिरी शेर है और इसको आप क्या कहेंगे? मक्ता कहेंगे, क्योंकि इस आखिरी शेर में शायर जो है सिराज औरंगाबादी अपना तखल्लुस सिराज यूज़ किए हैं, तो इसको क्या कहेंगे? मक्ता कहेंगे। ठीक है, तो मतला और मक्ता भी समझ में आ गया। अब समझते हैं हुस्न मतला किसे कहते हैं। अगर गज़ल के दूसरे वाले मिसरे में भी रदीफ़ और काफ़िया हो तो उसको हम लोग कहते हैं हुस्न मतला। जैसे कि यहाँ पर ये पहला शेर था जिसके दोनों मिसरे में रदीफ़ और काफ़िया देखने को मिल रहा था, तो हम इसको क्या कह दे रहे हैं? मतला कह दे रहे थे। लेकिन अगर दूसरे शेर के दोनों मिसरे में भी इसी तरीके से रदीफ़ और काफ़िया देखने को मिलता, यानी कि यहाँ पर भी करेगा रहता और यहाँ पर तो खैर है ही है, अगर यहाँ पर भी करेगा रहता, यहाँ पर भी करेगा रहता, यानी कि दोनों में रदीफ़ भी रहता और काफ़िया भी रहता, तो हम इस दूसरे शेर को क्या कहते हैं? हुस्न मतला कहते हैं। लेकिन यहाँ पर करेगा है, रदीफ़ नहीं है, तो हम इसको अभी हुस्न मतला नहीं कहेंगे। ये दूसरा शेर है लेकिन इसके दोनों मिसरों में रदीफ़ और काफ़िया नहीं है, सिर्फ जो दूसरा वाला मिसरा है उसमें रदीफ़ और काफ़िया है, तो ये दूसरा शेर कहलाएगा, लेकिन हुस्न मतला नहीं कहलाएगा। हुस्न मतला कहलाने के लिए ज़रूरी है कि दोनों मिसरे में, दूसरे शेर के दोनों मिसरे में रदीफ़ काफ़िया होना चाहिए। ये भी समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, लास्ट जो है वो है बैतुल गज़ल। बैतुल गज़ल किसे कहते हैं? गज़ल का सबसे मशहूर शेर बैतुल गज़ल कहलाता है। जैसे कि इस गज़ल का जो सबसे मशहूर शेर है ना, वो है मगरूर ना हो साफ़ी रुखसार पे अपने, फिर नहीं तो मेरी बात को तू याद करेगा। ये जो शेर है ना, ये सबसे मशहूर, सबसे अच्छा शेर है इस गज़ल का, तो इसको क्या कहेंगे? बैतुल गज़ल। ठीक है, या फिर शाह बैत भी कहा जाता है। बैतुल गज़ल बोलिए, फिर शाह बैत बोलिए, बात एक ही है। इसका मतलब क्या होता है? गज़ल का सबसे मशहूर, सबसे अच्छा शेर। तो ये माना जाता है मगरूर ना हो साफ़ी रुखसार पे अपने, फिर नहीं तो मेरी बात को याद करेगा। इसका मतलब खैर आप तो जानते ही होंगे, यानी कि अपने खूबसूरत से चेहरे पर तुम गुरूर मत करो, नहीं तो आगे चलकर तुम मेरी बात को याद करोगे। तो इस शेर का ये मानी हो गया। और वैसे भी पहले के जो बड़े बड़े शायर थे ना, वो वाकई में शेर लिखा करते थे, जिसको जिसका अर्थ समझने के लिए भी आदमी को पढ़ा लिखा होना चाहिए होता था। ठीक है, तो ये हो गया इस शेर का सबसे अच्छा शेर। लेकिन आप लोगों के हिसाब से इस गज़ल का जो भी अच्छा शेर लगे वो उसको आप क्या कह सकते हैं? बैतुल गज़ल कह सकते हैं। इसका जो पहला शेर है, इस उस फूल से इस फूल से चेहरे को जो कोई याद करेगा, हर आन में सौ सौ चमन ईजाद करेगा। इसको ये भी बहुत अच्छा शेर है, तो इसको भी आप लोग बैतुल गज़ल कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए यहाँ तक ये सभी टॉपिक को आप लोग समझ गए, मिसरा, शेर, रदीफ़, काफ़िया, मतला, मक्ता, हुस्न मतला और बैतुल गज़ल कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर ये छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है, मुसल्लस, रुबाई, मुखम्मस, मुसद्दस और मुसम्मन किसे कहते हैं समझिए। मुसल्लस उस तरह उस नज़्म को कहते हैं जिसका बंद, जिसका हर बंद तीन तीन मिसरों पर मुश्तमिल हो, यानी कि उस बंद में तीन तीन मिसरा हो, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये दो दो मिसरा का बंद था, दो मिसरा मिलकर एक शेर कहा जा रहा था ना, एक शेर में कितने मिसरे, दो मिसरे, यानी कि ये दो दो मिसरे का जो है आप यूँ कह सकते हैं गज़ल है। ये जो गज़ल है इसमें दो दो मिसरे हैं और दो दो मिसरे मिलकर एक शेर बनता है। बिल्कुल उसी तरह वैसा नज़्म जिसका बंद तीन तीन मिसरों पर मुश्तमिल हो तो उसको कहते हैं हम लोग मुसल्लस। और वैसा नज़्म जिसका बंद चार चार मिसरों पर मुश्तमिल हो, यानी कि जिस बंद में चार चार मिसरा हो उसको कहते हैं हम लोग रुबाई। और जिस नज़्म के बंद में पाँच पाँच मिसरा हो उसको कहते हैं मुखम्मस, ठीक है। और जिस नज़्म का बंद जो है छः छः मिसरे पर मुश्तमिल हो, यानी कि छः छः मिसरे का बंद क्या कहलाता है, मुसद्दस कहलाता है, मुसद्दस कहलाता है। और उसी तरह से है मुसम्मन, जिस नज़्म में आठ आठ मिसरा का बंद हो उसको कहते हैं मुसम्मन। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है Urdu grammar का दी एंड। ये लास्ट टॉपिक था और sampurn urdu grammar को मात्र आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए। सारा Urdu grammar का टॉपिक फाइनली कंप्लीट हो गया, अंतिम मोड़ पर हम लोग पहुंच चुके हैं। और I hope आप लोग स्टार्टिंग से देख रहे हैं हमारे वीडियो, ये वीडियो को, और हर एक टॉपिक को कंप्लीट किए हैं। उस वक्त से मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ लगातार, इतना मेहनत मैं आप लोगों के लिए कर रही हूँ। तो बस हमारी मेहनत आप लोगों को समझ में आ रही है कि हाँ आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रही हूँ, और उसके बाद से वीडियो अच्छा लग रहा है, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है, तो इस बात पर लाइक शेयर तो बनता है। फटाफट वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो, मात्र एक वीडियो में पूरा Urdu grammar वो कंप्लीट कर सके, ठीक है ना। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar के सभी टॉपिक को तो कंप्लीट कर लिए और आप लोग सभी टॉपिक को समझ लिए, पढ़ लिए, लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगी कि आप लोग फिर से एक बार इस वीडियो को देखिए स्टार्टिंग से। अब, अब जिस तरह आप लोग पहले देखे थे उस तरह नहीं देखना है, अब आप लोग स्पीड बढ़ा कर देखिए, फिर से दोबारा देखिए ताकि टॉपिक रिवाइज हो जाए, जो कुछ भी आप लोग पढ़े हैं समझे हैं वो रिवीजन हो जाए। तो फिर से दोबारा वीडियो को देखिएगा, अब स्पीड बढ़ाकर, हो सके तो 1.5x पर, नहीं तो 2x पर चला कर देखिएगा, फास्ट में रिवाइज कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और जाते जाते एक बात मैं कहना चाहती हूँ और इस पर आप लोग अमल ज़रूर कीजिएगा। जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है ना, उसके एक दिन पहले रात में रात में भी या फिर जिस समय आप लोगों का एग्ज़ाम है उसके एक घंटा पहले भी ये वीडियो देखकर ज़रूर जाइएगा, क्योंकि जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे Urdu qawaid से वो इसी वीडियो में से पूछे जाएंगे। जितना भी Urdu grammar के टॉपिक को आज के इस वीडियो में कंप्लीट कराई हूँ, इसी टॉपिक से क्वेश्चन रहेंगे, इससे बाहर नहीं रहेंगे। तो इस वीडियो को देखकर ज़रूर जाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, अमृत है आप लोगों के लिए। Urdu grammar मात्र इस एक वीडियो, एक समझिए कि एक कैप्सूल है जिसको आप लोगों को पी जाना है, मतलब एक वीडियो है जिसको आप लोगों को कंप्लीट देख लेना है। Urdu grammar आप लोगों के माइंड में ऐसे फिट होगा ना कि फिर दोबारा निकलेगा नहीं, पूरा एक ही वीडियो में सारा Urdu grammar कंप्लीट। ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।